जल्दी कर। वेरी गुड बेटा। रुपीज रुपीज लिख ले माँ, थोड़ा ऐसा रुपीज किसके लिए सॉल्व कर रही, क्या कर रही, कुछ तो लिख ले बेटा। चलो
हम्म मैडम आपका होमवर्क है ना?
बच्चों गुड मॉर्निंग।
नहीं किया ना तूने नालायक, क्या कर रहा था तू?
भाई जी अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो तो हमने वो पढ़ा था, वो वो वो, अरे वो, वो बोले तो Residential Status, क्या तुम्हें याद है?
हाँ अच्छा, अकाउंट्स का इतना होमवर्क था कि टैक्स का किए नहीं। नहीं गुड,
तो चलिए Residential Status के अंदर में हमने क्या पढ़ा था हम लोग एक बार देख लेते हैं।
बढ़िया। यहाँ क्या गलती की तूने?
आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा हूं, मेरे को जीरो से चालू करना पड़ता है हर चीज।
पेज पलट, यहाँ क्या गड़बड़ की?
तो मैं अपनी बुक पलट रहा हूं, मैंने बुक पलट ली, पढ़ के तो मैं आया नहीं हूंगा संडे को, बराबर है कि नहीं?
सरचार्ज लगा दी, बारे नालायक,
संडे को क्या किया सर? सर कपड़े धोए सर, सर सोया सर, बहुत सोया सर, सर खाया, खाना बहुत जरूरी था सर, खाया।
मस्त, एक नंबर।
और क्या किया?
होमवर्क होमवर्क
और सर पता नहीं सर कैसे चालू हुआ खत्म हो गया, शुरू होते ही खत्म हो गया ये, बराबर है कि नहीं?
निकालो जल्दी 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 जल्दी, आराम से।
थोड़ा बहुत पढ़ा, चलो आ जाओ। सर Residential Status हम लोगों ने शुरू किया था, सही यस। Residential Status के अंदर में हम लोगों ने सबसे पहले देखा था क्या Residential Status और सिटीजनशिप दोनों एक ही चीज होती है या अलग-अलग कॉन्सेप्ट होता है?
क्या है बेटा? वेरी गुड, ये अच्छे से कंटिन्यू कर, बहुत अच्छा फॉर्मेट ड्रॉ कर, बहुत प्यारी हैंडराइटिंग है बेटा।
अलग-अलग कॉन्सेप्ट होता है। क्या एक व्यक्ति एक कंट्री से ज्यादा कंट्री का रेसिडेंट एक टाइम पे हो सकता है क्या?
स्केल का इस्तेमाल करते रिप्रेजेंटेशन और इंक्रीज होगा। स्केल, बहुत अच्छा हैंडराइटिंग है,
क्या हम टोटल इनकम निकाल सकते हैं जब तक कि Residential Status ना पता चल जाए?
बढ़िया बढ़िया।
नहीं। क्या Residential Status असेसमेंट ईयर के लिए निकाला जाता है या प्रीवियस ईयर के लिए निकाला जाता है?
मैम फर्स्ट डे आज, ओके।
यस। फिर हम लोगों ने देखा था Residential Status को चार पार्ट में डिवाइड करना था।
कल बैठ करके चैप्टर नंबर 1 एटलीस्ट कंप्लीट करना, आज समझ आएगा सब, कंप्लीट कर लेना।
सबसे पहले सेक्शन 6, फिर सेक्शन 5, फिर सेक्शन 7, 8, 9 पढ़ना था। यस और नो? यस। फिर यहाँ से हम लोग गए थे बेटा, कहाँ गए थे? वहाँ। कहाँ गए थे बेटा? वहाँ, राइट।
होमवर्क किया है?
एक मिनट, बच्चा कह रहा है डबल साउंड आ रहा है। लो जी भाई साहब, बंद कर दिया, बंद कर दिया, बंद कर दिया भाई जी, बंद कर दिया। चेक नाउ, सब ओके क्या? एक बार देख लीजिए भैया, सब ओके है नाउ? जितने ऑनलाइन लोग कनेक्टेड है एक बार देख लीजिए, अभी सब ओके है क्या? अब सही हो गया है? जल्दी चेक करो, जल्दी चेक करो। डन, परफेक्ट। अच्छा जी, तो पहले सेक्शन 6 पढ़ना था, फिर सेक्शन 5 पढ़ना था, फिर 7, 8 एंड 9 पढ़ना था। याद आ रहा है मालिक आपको? तो हम सेक्शन 6 पे गए थे। 6 के कितने पार्ट थे मालिक? 4। अभी हम कहाँ हैं? 6 1 2 3 4 सब बाकी है। यस, कई बच्चों के मन में अलग-अलग अजीबो गरीब तरीके के सवाल भी है कि सर इधर इनकम कमाई तो क्या, उधर इनकम कमाई तो क्या, उधर की इधर इनकम कमाई तो क्या, इधर की उधर कमाई तो क्या। मैं आपसे कहा है रुको जरा, सब्र करो, सब आएगा। अभी हम 6-1 पे, पहले ये तो समझ ले रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट क्या होता है, उसके आगे की बात आगे कर लेंगे। तो फिर हम यहाँ से गए 6-1 के लिए। Everybody, everybody, a person can either be resident और नॉन रेसिडेंट। रेसिडेंट है तो दो या दोनों में से एक कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, दोनों में से एक। पहला, ही स्टेज इन India फॉर, वो भाई बोल, नहीं नहीं वो उधर वो भाई बोल नहीं रहा, रिपीट करो वापस से। A person can either be resident और नॉन रेसिडेंट। रेसिडेंट है तो दो या दोनों में से एक, कौन सी दोनों में से एक? He stays in India for 182 days और मोर इन प्रीवियस ईयर और 60 days in previous year and 365 days in. अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुई तो नॉन रेसिडेंट। रेसिडेंट है तो मम्मी को बोलो आरओआर। अगर आरओआर है तो दो कंडीशन या दोनों में से एक कंडीशन, कौन सी दो कंडीशन जल्दी से बताओ। He is resident for 2 out of 10 previous preceding year and stays in India for 730 days in 7 previous preceding year. आहो, अरे तो नॉन रेसिडेंट की R N O R, R N O R याद आ रहा है। तीन लोगों के लिए रेसिडेंट मतलब only 182 days. Person leaving India for employment, ship crew member, person of Indian origin, याद आ रहा है। शिप क्रू मेंबर के लिए जब हम नंबर ऑफ डेज काउंट करते रहेंगे उतना पीरियड काउंट नहीं करेंगे जितना वहाँ लिखा था, उतना पीरियड काउंट नहीं करेंगे जितना वहाँ लिखा था। सीडीसी, सीडीसी का फुल फॉर्म याद आ रहा है मेरे को, हाँ, कंटिन्यूअस डिस्चार्ज सर्टिफिकेट। एवरीबॉडी, अच्छा जी, <laughs> अरे, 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 आ रहा है मेरे अंदर से एक और सवाल आ रहा है। सर मैं क्या बोल रहा हूं, सुनते हो? The day he leaves India and the day he comes to India, both will be one day is equal to, क्या एक सिटी में रहना जरूरी है 182 डेज? क्या एक कंट्री में रहना है 182 डेज? पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन का मतलब होता है अगर मैं या मेरे पेरेंट्स या इज बॉर्न इनटू आहो अहो हम यहाँ थे फिर Residential Status for Indian citizen और पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन वाले कॉन्सेप्ट पे याद आ रहा है मालिक तुमको? हमने यहाँ पे कहा था कि भैया अगर कोई व्यक्ति इंडियन सिटीजन है who is outside India coming to visit in India, who is outside India coming to visit in India और India में आकर के अप टू 15 लाख रुपीस कमा लेता है, तो ऐसे व्यक्ति को हम रेसिडेंट मानेंगे only when he stays in India for at least 182 days. क्या तुम्हें याद है? मैंने होमवर्क कहाँ दिए होंगे? दिए थे? ओ माय गॉड, लो जी, सबसे पहले क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 1.2। एवरीबॉडी, पहला होमवर्क था बेटा क्वेश्चन नंबर 1.2। आपको याद है हम जब भी होमवर्क देते हैं सबसे पहले अपन क्या करते हैं, बोल मेरा बच्चा, सबसे पहले हम होमवर्क को चेक कर लेते हैं, बराबर है। Miss Avani leaves India on six November, what is her residential status? क्या जवाब आया इसका? रेसिडेंट और नॉन रेसिडेंट? कैसे रेसिडेंट निकाला तुमने? चलो देखते हैं सॉल्यूशन के अंदर में। सबसे पहले अप्रैल में अवनी क्या India में थी? मई में भी अवनी India में थी। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के पांच पकड़ूंगा, ठीक है, पांच पकड़ लेता हूं ना, प्लीज। नहीं, thirty, check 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 check, thirty plus thirty one plus thirty plus thirty one plus thirty, thirty one plus thirty one plus six, total two twenty days हो रहे क्या ब्रो? अगर टू ट्वेंटी डेज हो रहे, सिंस स्टे एक्सीड, बोलना मेरा बच्चा, वन एटी टू डेज, क्या माना जाएगा बेटा? रेसिडेंट। क्वेश्चन नंबर 1 जब हम सॉल्व कर रहे थे, हम सिर्फ रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट कंसेप्ट कर रहे थे, वहां पे हमने R O R, R N O R का गेम खेला नहीं था। यस, कॉन्सेप्ट के ऊपर ही लिखा है रेसिडेंट कंसेप्ट ओनली। क्लियर है? फिर आया था हमारा एग्जाम्पल नंबर 2.2, this was the second homework जो अपन ने दिया था मालिक। Say yes. Miss Hemal leaving India on 6th December 22 for job in Indian embassy. Why she is leaving India, bro? Why she is leaving India, bro? Is she leaving India for employment? Okay, so let's check with me. सबसे पहले अप्रैल में तो वो India में ही थी। अरे हाँ, मई, जून, जुलाई, बोलते जाना मेरे ब्रो, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर के छह पकड़ लूं। सो thirty plus thirty one plus thirty, ओए ओए ओए, thirty plus thirty one plus thirty plus thirty one plus thirty plus thirty one plus thirty plus six, is it two fifty?
Since the stay exceed 182 days, क्या मैं इसे कह सकता हूँ ये रेसिडेंट है? यस और no? So this was the another homework जो अपन लोगों ने दिया था, तो इसका आंसर भी आपका रेसिडेंट ही आया है। देन आए थे हम लोग 2.4। Everybody, this was the third homework which was given bro, hashtag bro. Suppose अब ये शिप क्रू मेंबर पे कॉन्सेप्ट बेस्ड था, सपोज वो कौन से पीरियड से कौन से पीरियड, जून से लेकर दिसंबर तक क्या कर गया है, तो होमवर्क जिनने नहीं किया छापो। टोटल नंबर ऑफ डेज कितना है मेरे भाई, 365 या 366? Less period mentioned in continuous discharge certificate, less period mentioned in continuous discharge certificate, say yes. चला जा। सो कितना पीरियड मेंशन है जून से लेके ना, सो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं बेटा जून के 30, जुलाई के 31, अगस्त के 31, सितंबर के 30, अक्टूबर के 31, नवंबर के 30, दिसंबर के 31। सो वापस आ जा, चल बेटा, put the value, get the answer. 30 plus 31 plus 31 plus 30 plus 31 plus 30, is it 180? Oh, oh, plus 31, is it 214? So 214 days CDC में मेंशन्ड है, माइनस 365, क्या बैलेंस पीरियड 151 हो रहा है? यस। तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, since stay does not exceed, बोलो ना बेटा, 182 डेज ही विल बी, बोलो ना बेटा, नॉन रेसिडेंट। सो तीसरा जवाब आया बेटा हमारा नॉन रेसिडेंट। एवरीबॉडी से सुनो, क्लियर है ब्रो? <coughs> छापो जल्दी, सब करके आया होमवर्क? हाँ, इतने में हम रुके नहीं थे ब्रो, याद है ना? प्रॉब्लम नंबर 3 का 6 भी था। This was the fourth homework which was given, say yes. बोल, 120 for every days, is it ROR? 60 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year, yes or no? And ROR की भी दोनों कंडीशन हम क्या कर रहे हैं ब्रो? सेटिस्फाइड। चल बेटा ठीक है, इज दिस डन? और कुछ था? और भी कुछ था? हाँ, ये तो चैप्टर नंबर 2 था, चैप्टर नंबर 1 के भी होमवर्क थे।
कुछ लोग जिसको याद नहीं उनने बेचारों ने किया ही नहीं, कुछ जिसको याद नहीं बेचारों उन लोगों ने किया ही नहीं। आओ इधर चल जल्दी चल लव कर। Problem number 5 of chapter number 1। Other income 62 lakh दिया है, 62 लाख प्लस अदर सोर्सेस की 8 लाख प्लस 8 लाख प्लस 2 लाख, टोटल 80 लाख हो रही है। मतलब क्या मैं बोल सकता हूँ ये 50 लाख टू 1 करोड़ का ब्रैकेट का क्वेश्चन है, यानी सरचार्ज रेट लगने वाला है 10% के हिसाब से। अरे एवरीबॉडी, सो 8 लाख इंटू 20%, सबसे पहले लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 8 लाख इंटू 20%, क्या ये 1,60,000 आया होगा? सबसे पहले हम स्पेशल रेट ऑफ टैक्स निकाल रहे हैं, उसके बाद में 2 लाख इंटू 15% शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, क्या ये आ रहा होगा 30,000? टोटल बन रहा है मेरा ब्रो 1,90,000। क्या इसको मैं बी नाम दे दूं? ठीक है, यहाँ पे टोटल बन रहा है 62 प्लस 8, इज इट 70 लाख? 70 लाख में से अप टू 10 लाख तक का टैक्स आ रहा है 1,12,500। जितना बैलेंस बचा 60 लाख पे, टैक्स रेट कितना परसेंट है बेटा? 30%। सो 60 लाख इंटू 30% इज इट 1,80,000? 18 लाख सॉरी। सो यहाँ का टोटल आ रहा है मेरा बच्चा 19,12,500, बराबर। तो अब मेरा टोटल टैक्स ए प्लस बी मिला के बन रहा है, इज इट टू लाख सॉरी 21,02,500। क्या सरचार्ज लगेगा? कितना बेटा? इज इट 210250? टोटल हुआ मेरा 23,12,750, पर अब भी कुछ बाकी है तेरे मेरे बीच में। इज इट 92,510? 2405260। आंसर इज 2405260। छापो जल्दी जिसने नहीं किया। बट अगर आप ये करते तो आपका बेसिक इतना ज्यादा मजबूत हो जाता, आपको खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस आता। Question number 6 bro, calculate the tax liability for Thanos, age 33 years. I am sure आप भी फैन होंगे, और अगर आपने ये नहीं देखा अभी तक के, कोई बात नहीं बेटा, पोगो।
तुम सिंड्रेला तक के ठीक हो। Long term capital gain bro 1,60,000। Yo bro जवाब देना। Is it 2 lakh into 15%? कितना आया भाई? ये 190 आया इधर भी, बोलो हाँ ठीक है। इधर बिजनेस इनकम 62 लैक्स दिया है, तो यहाँ पे था टोटल 62 लाख, जिसमें से अप टू 10 लैक्स तक का टैक्स था 1,12,500, बैलेंस बच गया 52 लाख। 52 लाख पे टैक्स रेट 30%। चलो put the value, get the answer. 15,60,000 add 1,12,500, 16,72,500। Everybody yes, plus 190, तो टोटल टैक्स मेरा बन रहा है 18,62,500। एवरीबॉडी यस, इसमें ऐड कर रहा हूं मैं 10%, सरचार्ज 186250 ऐड किया मैंने, दिस बिकेम 2048750। इसमें एच ई सी ऐड किया at the rate of 4% bro, eighty one nine, eighty one nine fifty. Final answer is twenty one lakh thirty thousand seven hundred as a tax. सभी लोग हेलो, यहाँ पे किसी को कोई डाउट मालिक नहीं? जो पीछे है जिसको देखने में तकलीफ होगी बेटा इधर बेंच, फर्स्ट बेंच अवेलेबल है, पीछे वैसे ही फुल हो गया होगा, इधर आ जाओ। हाँ, problem number 7, calculate the tax liability of mister Rocket 41 years. अब इधर 2 करोड़ 70 लैक्स का गेम दिख रहा है ब्रो, पूरा शॉट 2 से 5 करोड़ के बीच में है क्या भाई? पूरा शॉट 2 से 5 करोड़ के बीच में है क्या भाई? पूरा शॉट 2 से 5 करोड़ के बीच में है क्या? तो भाई साहब यहाँ पे सरचार्ज रेट लगेगा at the rate of 25% on business income, whereas 15% on these income. Everybody चल पहले टैक्स निकालते हैं, इसको मैं यहाँ निकाल रहा हूँ, थोड़े से कैलकुलेशन बढ़ जाएंगे क्योंकि हम्म, ये आया पीजीबीपी, ये आया लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, ये आया short term capital gain. Please figures के साथ हेल्प करो ना एक बार। बिजनेस इनकम कितनी थी?
2.70 करोड़, राइट? लॉन्ग टर्म कितना था? 51 लाख। और शॉर्ट टर्म कितना था? 48 लाख, ठीक है। Was short term under 111A? Was short term under 111A? So 48 lakh into 15%. देखना बेटा टैक्स आ रहा है 7 लाख 20,000, इधर आ रहा है 10 लाख 20,000। Is it 79 lakh 12,500? अभी ये तो बताने की जरूरत नहीं ना मेरे को ये कैसे आया। Do you agree? Yes. So 7 lakh 20,000 into 15% is it 1 lakh 8,000? Is it 1530? Is it 1978125? चल मेरे भाई टोटल 9890625, 395625। हाँ जी बराबर है। Is this 1 lakh, sorry, 11 lakh 73,000, 46 920, total 1219920। यहाँ पे 1 करोड़ 2 लाख 86,250 ब्रो। ये बन रहा है 828000, 33 120, 861120। Do you agree? Final answer comes to One crore twenty three lakh sixty seven thousand two ninety. Are you getting this answer? If yes, you are absolutely correct. Are you getting this answer? If yes, you are absolutely correct. Be proud of yourself. ऐसा बोलने का शाबाश ब्रो। डन। हाँ चलो ये हो गया। आते हैं। हाँ जी तेरा नहीं आया क्यों बेटा, कहाँ गलती की? तो भी आंसर आना चाहिए ना, वो वाला फॉर्मेट भी किया तो स्पेशल जो रहेगा उस पे 15% आएगा और इधर तेरा 25% आना चाहिए। फिर एक बार आ, बताऊंगा, अभी नहीं रे लेक्चर के बाद बताऊंगा कहाँ गलती की है, आएगा कंफर्म तो ठीक है। Problem number 8, mister Groot, I am Groot. 6 crore का गेम दिख रहा है भाई साहब, मतलब ये 5 करोड़ से 10 करोड़, 5 करोड़ के ऊपर वाला गेम है। बोलना ब्रो। यस, चल एक बार वापस फिगर्स के साथ हेल्प कर दे। ये था प्रॉब्लम नंबर 4, एक बार वापस फिगर्स के साथ हेल्प कर। नहीं प्रॉब्लम नंबर 4 नहीं था, ये 7 था ना। प्रॉब्लम नंबर 8 फिगर्स के साथ हेल्प कर एक बार। पीजीबीपी कितना करोड़ है बेटा? जल्दी बोल जल्दी बोल जल्दी बोल, आवाज नहीं। 6 crore. Long term capital gain कितना है? 6 करोड़ 30 लैक्स। ओके ले मेरे भाई 6.30 करोड़। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है? How much? 41 lakh. And what is short term capital gain bro? 10 lakhs. 112, 111 A, यहाँ पे 1 एक 11 ए वाला 1 एक मिसिंग है, प्लीज ऐड कर देना। अच्छा सबसे पहले मेरा बच्चा टैक्स निकालेगा, से yes. Short term capital gain पे मेरे को हाँ या ना चाहिए। इज इट 1,50,000? ठीक है, इसका सरचार्ज आ रहा है 22,500। इसका एचईसी आ रहा है 6,900। मैं टोटल निकालते जा रहा हूं, ठीक है। 179,400। Do you agree? Long term capital gain 41 lakh का 20%, इज इट 8,20,000? इसका सरचार्ज 1,23,000, टोटल 9,43,000। इसका 4% 37720। Final answer is 980720। Yes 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 और नो। लास्ट 6 करोड़ 30 लाख में से पहले 10 लाख बाजू कर दिए, Into thirty percent add एक लाख बारह हजार पांच सौ। टैक्स आ रहा है तेरा one crore eighty seven lakh twelve thousand five hundred. Surcharge is thirty seven percent. Total two crore fifty six lakh thirty six thousand one twenty five. Final answer is two crore sixty six lakh sixty one thousand five seventy. So what is final answer? Is it two crore seventy eight lakh twenty one thousand six ninety? हाँ, बहुत हार्ड। आई थिंक यहां तक के करीब करीब तीस चालीस प्रॉब्लम सॉल्व हुए होंगे अपने। एग्जाम्पल तो सात आठ ही हुए होंगे, प्रॉब्लम तीस चालीस हो गए होंगे। लास्ट प्रॉब्लम नंबर नाइन कैलकुलेट, दोनों पे पंद्रह परसेंट ब्रो। ये सरचार्ज के लास्ट वाले कॉन्सेप्ट पे बेस था। फाइनल आंसर बोलो जल्दी। How much? Five fifty. Seventy three ten five five zero. Check your answers, yes और नो? बहुत बढ़िया, राइट। चलो जी, हम घूम फिर के आते हैं Residential Status पे। लास्ट कंसेप्ट चालू था ये, तो जी हाँ बहनों और भाइयों, आपके शहर में खास आप ही के लिए ये। चलो आ जाओ बेटा घूम फिर के फटाफट। पेज नंबर टॉपिक्स को देना मत भूलना। चलो let's start. Residential status for Indian citizen और person of Indian origin who is outside India. Sir ये कहां मिलेगा? आपने जहां रेसिडेंट का चार्ट बनाया उसके पीछे के पीछे वाले पेज पे, बराबर वहीं मिल रहा है ये, ठीक है। लास्ट कंसेप्ट है, जरा फोकस करना। इंडियन सिटीजन और person of Indian origin who is outside India coming to visit in India. ऐसे तो वो आउटसाइड India है, लेकिन India काहे के लिए आ रहा है? विजिट के लिए आ रहा है। एंड इनकम उसकी कितने से है? बियॉन्ड फिफ्टीन लाख। यहां हम लोगों ने एग्जांपल लिया था, अगर आपको याद हो तो गौरव चौधरी जी का, याद आ रहा है क्या तुम लोग को? और अलग-अलग कंपनी का जो ये क्लेम करते थे।
हालांकि ये इंडियन सिटीजन के लिए है या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के लिए, मोस्टली इंडिविजुअल, तो हम हमारे एग्जाम्पल को स्टिक करते हैं कहां, गौरव चौधरी जी तक के। अब ये ऐसे तो दुबई में है, but coming to India, but coming to India for a visit, for a visit, किस चीज के लिए आ रहे हैं बेटा? विजिट के लिए आ रहे हैं, और विजिट में भी 15 लाख रुपए से इनकम कमा रहे हैं। परेशान हो गए income tax department. Income tax department बोलता है ये आए काहे के लिए थे? विजिट, कमाए कितना? 15 लाख से ज्यादा। इनके लिए Residential Status दिया, कहा he will be treated as resident, he will be treated as resident if his stays in India is for situation number 1 at least 182 days or more in previous year or 120 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year. 120 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year. पानी। अगर आप देखें कोई बहुत सब्सटैंशियल चेंज ला लिया है क्या? लाया है। कहां लाया है जरा देखो। आपको नहीं लगता रेसिडेंट की ही कंडीशन है, बस 60 डेज के जगह 120 डेज इंसर्ट कर दिया। वही रेसिडेंट वाली कंडीशन है, सिर्फ 60 डेज की जगह 120 डेज इंसर्ट कर दिया है यहाँ पे। यानी इंडियन सिटीजन या person of Indian origin who is outside India coming to visit in India, चाहते तो सेम लॉ रख सकते थे, लेकिन क्लैरिटी के लिए कि जो इंडियन सिटीजन या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन है आउटसाइड India, वो अगर India आते हैं विजिट के दौरान भी पैसा कमा लेते हैं, तो उनके लिए क्लैरिटी लेके आ गए, उनके लिए Residential Status ये रहने वाला है, उनके लिए Residential Status ये रहने वाला है। Are you getting the point? ऐसे कैसे समझा? बोलो नहीं समझा। एग्जाम्पल नंबर 3 हो गया है क्या? 3 हो गया है? जल्दी बोलो, यस और नो? यस। तो अब इस कंसेप्ट के ऊपर एग्जाम्पल नंबर 4।
इस कंसेप्ट के ऊपर एग्जाम्पल नंबर 4। यस, हम्म, चल मेरे भाई, इस कंसेप्ट के ऊपर एग्जाम्पल नंबर 4 लेते हैं। डन। चालू करना, बंद करना, बंद करना, ठीक। नाम क्या भाई तेरा? रितेश, ठीक है। Mister Ritesh, mister Ritesh was in Bangkok. Bangkok की स्पेलिंग में जी आता है क्या? From the year 2010. He visit India for every year. He visit India for every year from 1st June to 30th November. This practice is followed every year. His income from activities in India is rupees seventeen lakh eighty-two thousand in previous year 22-23. Compute his residential status. Ritesh was in Bangkok from the year 2010. He visit India for every year 1st June to 30th November. This practice is followed every year. His income from the activities in India. हम्म, बताओ, बनाओ अपना ओपिनियन। या तो गलत होगा या तो सही होगा, कुछ तो करो।
Is he resident, non resident? अच्छा पहले ये सोचो, is he an Indian citizen? एक मिनट, यहाँ पे एक और चीज लिख देते, assume he is an Indian citizen. Problem में वो क्लियर नहीं था इसलिए अब क्लियर कर दिया। बोलो, सिर्फ रेसिडेंट होने से काम चल जाएगा? बोलो जल्दी से, is it R O R? चलिए समझते हैं। पहला, is he an Indian citizen? Yes. Is he outside India and coming to visit in India? Problem आपको इस तरह से स्टोरी बना करके बताएगा कि भैया he is outside India and coming to visit in India. अच्छा जी, so Ritesh was in Bangkok, he is outside India and coming to visit in India. और India में क्या उसने इनकम कमा लिया मोर देन 15 लैक्स? अगर इसने मोर देन 15 लैक्स कमाई है, इसने क्या किया है बेटा, मोर देन 15 लैक्स कमाई है, तो अब हमें यह देखना होगा इज ही रेसिडेंट। तो मान लेते हैं number of days in India, number of days in India समझते हैं। प्रीवियस ईयर 22-23 में बताओ कितने दिन था वो? वो रहा होगा 1 जून से लेकर के 30 नवंबर। बोलो कितने दिन? 180 डॉट 183 डेज रह गया। यस, तो अपना तो पहले कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। एवरीबॉडी, अपना तो पहले ही कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। अच्छा जी, in 7 previous preceding year his total stay. अच्छा एक बात समझना, हर साल 183 डेज है मतलब हर साल वो रेसिडेंट रहा होगा। एनी 2 आउट ऑफ 10 वाला भी condition satisfied. His total stay in 7 previous preceding year is 1281. So another condition for 6 6 is also satisfied. Yes. So अब देखिए, अब इस चीज को लिखना कैसे होगा, आओ मेरे साथ लिखना। सबसे पहले आपको 6 1 लिखना होगा एज पर सेक्शन, लिखो बेटा एज पर सेक्शन 6 1। देखो पूरा थियरी आंसर कैसे लिखते वो बता रहा हूं। As per section 6 1, if a person, income tax में थ्योरी लिखना दुनिया का सबसे आसान काम है। पूछो कैसे, लॉ को ही पूरा वापस लिख देना, पूरा लॉ वापस लिख देना। If a person is an, बोलो बेटा, इंडियन सिटीजन, और क्या याद आ रहा, और पर्सन ऑफ, बोलो, Indian origin who is outside India and coming to visit in India and earn more than 15 lakh, then he will be treated as resident. He will be treated as resident if his stay in India is, बोलो, at least 182 days in previous year or more, और बोलो बेटा 120 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year and 365 days in 4 previous preceding year. Further, he will be treated as ROR if <coughs> he satisfies both the condition. यार दोनों कंडीशन याद नहीं आ रही bro. He is resident for 2 out of 10 previous preceding year and stays in India for at least 730 days in 7 previous preceding year. Third paragraph. Since he satisfies both the condition above, he will be, बोल बेटा, ROR. He will be treated as ROR. So अगर सेम क्वेश्चन आपको थ्योरी में पूछा जाता है, आपको ऐसा पूरा कंस्ट्रक्ट करना होगा, पहले बेसिक लॉ लिखना होगा, फिर R O R, R N O R का लॉ लिखना होगा, फिर कंक्लूजन देना होगा, विच इज रियली इजी। अगर आपको लॉ याद है तो आप ऑटोमेटिकली पूरा इंसर्ट कर सकते हैं। ये समझ में आया बेटा? हाँ या ना? ऐसे कैसे समझा? बोलो नहीं समझा। हाँ जी, homework question. Suppose in above problem, if stay of Ritesh was from 1st July to 30th November, what will be your answer? Again इतना ही स्पेस छोड़ देना जितनी लाइन तुमने इधर लिखी थी। होमवर्क क्वेश्चन, हमने सिर्फ डेट बदल दी, देखते हैं कि आपका आंसर बदलता है क्या। क्लियर है मालिक? उतना ही स्पेस छोड़ देना जितना लगा था, पूरा राइट करके आना, सिर्फ फाइनल कंक्लूजन मेरे लिए छोड़ देना, लॉ पूरा लिख के आना, फाइनल कंक्लूजन मेरे लिए छोड़ देना, वर्किंग नोट कंफर्म बनाना। Suppose in the above problem stay of Ritesh was from 1st July to 30th November, what will be your answer? Yes? चलो जी ब्रो, खत्म। आइए सभी लोग अब एक बार देखिएगा सिक्स वन, सिक्स वन पे वापस आओ, सिक्स वन पे वापस आओ। देखो हमारे पूरे नोट खत्म हो गए, हम सिक्स वन एंड करने पे आ गए। देख सबसे पहला पेज तूने R O R R N O R का चार्ट बनाया, नेक्स्ट पेज तेरे नोट्स चालू हो गए, या तो पॉसिबल है सेम पेज पे तेरे नोट्स चालू हो गए होंगे। यस, नेक्स्ट पेज पे तेरे पहले जनरल नोट थे, फिर नोट नंबर 5 किसको 182 डेज वाला condition, note number 6 rule number 128, note number 7 person of Indian origin, note number 8 Indian citizen या पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के लिए कैलकुलेशन कैसा होगा। से यस और नो, यस, खत्म, टाटा बाय बाय। ये हो गया 6। अब हम जा रहे हैं सिक्स वन ए। अब हम कहां जा रहे हैं बेटा? सिक्स वन ए। आगे के पेजेस पे, एग्जाम्पल्स के आगे अब जो भी पेज होगा normal. Section six one A deemed resident, section six one A deemed resident applicable only to Indian citizen, not PO. Applicable only to Indian citizen, not PO. अब इस कंसेप्ट को समझिए, बड़ा आसान है, इसके 2 मिनट का हिस्ट्री समझ लोगे तो पूरा गेम समझ में आ जाएगा। ठीक है, कितने तेजस्वी लोग थे भारत के, पूछो कैसे, इतने गजब के टैक्स प्लानर थे। ये लोग क्या करते थे, India में भी अगर आया तो एटलीस्ट 182 डेज India में रहा तो रेसिडेंट माना जाएगा। हेलो, India में भी नहीं रुकते थे, किसी और कंट्री में भी नहीं रुकते थे, और हर जगह टैक्स अवॉइड करके आते थे। मतलब कुछ दिन India में रह गए, कुछ दिन पाकिस्तान में, कुछ दिन दुबई में, रहते India के आसपास ही थे, पर कोई भी कंट्री का बेसिक कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करते थे। So they use to pay, they use to avoid the tax in India as well as outside India. मतलब यहां तो अपना नाम खराब करते ही करते थे, बाहर भी जाके India का नाम खराब करके आते थे। फिर हुई 2015 की मीटिंग, ध्यान से सुनते जाना, एक एक पॉइंट लॉ के पीछे का अगर आपको बेस पता है तो आपको बहुत अच्छे से लॉ पता है, ध्यान से सुनना। फिर हुई 2015 की मीटिंग, पूछो क्या हुई। आप जब मेरे साथ सीए फाइनल में होंगे तब हम एक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे ओईसीडी, इंटरनेशनल टैक्स में एक कॉन्सेप्ट आता है ओईसीडी, जहां पे हर कंट्री मिलती है और एक दूसरे के साथ अग्री करती है कि भैया देख तेरे यहां भी टैक्स चोरी हो रही, मेरे यहां भी टैक्स चोरी हो रही, हमें मिलके इसका साथ देना होगा, मिलके इस चीज को अवॉइड करने के लिए साथ देना होगा।
वहाँ पे 2015 में मोदी गवर्नमेंट अग्री करती है कि ना हम टैक्स को अपॉर्चुनिटी देंगे किसी को चोरी करने के लिए, ना ही हम, ना हम किसी को अपॉर्चुनिटी देंगे India में टैक्स चोरी करने के लिए, ना ही हम इंडियन सिटीजन को अपॉर्चुनिटी देंगे बाहर टैक्स चोरी करने के लिए। तब तक के भारतीय लोग समझ ही नहीं पाए कि ये क्या करके आए। वहाँ पे हमने कमिट करके आ गए कि ना तो हम India को ऐसा डेस्टिनेशन बनाएँगे कि कोई भी आके टैक्स चोरी कर ले, मतलब हम India को टैक्स हेवेंस नहीं बनाना चाहते। टैक्स हेवेंस क्या होता है? इंटरनेशनल टैक्स का शब्द है, जरा ध्यान से सुनिए। टैक्स हेवेंस एक ऐसी कंट्री होती है जहाँ पे टैक्स ही नहीं लगता या तो बहुत लो टैक्स लगता है। सर कौन कौन सी कंट्री ऐसी है? दुबई हो गया, मॉरिशियस हो गया, आइसलैंड हो गया, यू नो केमेन्स आइलैंड हो गया, राइट। इसके बाद में आपका, अ, हांगकांग हो गया। ये पाँच कंट्री ऐसी है जो टैक्स हेवेंस मानी जाती है। क्या मानी जाती है? टैक्स हेवेंस। मतलब आप यहाँ पे जाकर के, अ, यू नो टैक्स ऑपरेशंस कीजिए, आपके टैक्स बहुत कम लगेगा। जैसे अगर देखा जाए तो ये Apple, yes, I think mobile companies में फर्स्ट या सेकंड नंबर पे होगी सेल्स के मामले में एज कंपेयर टू सैमसंग, सही है और नो? क्या आप जानते हैं एक जगह एप्पल जहाँ एज ले लेता है सैमसंग से, वो ये है कि Apple just pay, just pay 6% tax. Sir कैसे? एप्पल ने इतना जबरदस्त काम करा हुआ है, एप्पल अपना पूरा प्रॉफिट दो सब्सिडी, दो मेन कंपनीज में ट्रांसफर करता है, and both this, both these two main company are situated in tax havens. Second, Facebook again evade the tax in the same manner, वो टैक्स हेवेंस में जाकर के बैठा है। अब टैक्स हेवेंस में जाकर के बैठा है तो जो टैक्स लग ही नहीं रहा, तो as compare to the competitor करीब करीब 20 से 25% टैक्स बचा रहा है। Are you getting the point? तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे उसको बहुत ज्यादा बेनिफिट अवेलेबल हो जाता है। सिमिलरली इंडियन रेसिडेंट्स क्या करते थे, ना India में टैक्स पे करते थे ना India के बाहर टैक्स पे करते थे। मतलब खुद का नाम तो बर्बाद किया ही किया, देश का नाम भी बर्बाद किया। 2015 में मोदी गवर्नमेंट ने वहाँ पे अग्री कर लिया कि ना तो हम India को टैक्स हेवन बनाएँगे, ना ही इंडियन को अपॉर्चुनिटी देंगे कि तू बाहर जाके टैक्स इवेड कर। इस चक्कर में वापस से India आए और India आकर के एक लॉ बनाया गया। लॉ क्या लिखा गया? लॉ क्या लिखा गया? लॉ के अंदर में लिखा गया कि भाई साहब, if assessee is an Indian citizen, if assessee, लिखना मत सिर्फ सुनना, if assessee is an Indian citizen who is outside India and visit India and earn more than 15 lakh and he is not liable to pay tax anywhere outside India, he will be deemed to be resident. अब बताइए India ने ऐसा क्या किया, India ने ऐसा क्या किया जिससे पूरा सिचुएशन ही बदल गया, बेसिक कंडीशन ही बदल दी। बेसिक कंडीशन जो 182 डेज वाली थी वही उड़ा दिया इनके लिए। कहा कि अगर कोई इंडियन सिटीजन है who is outside India and coming to visit in India और उसकी इनकम कितनी हो रही है 15 लाख से ज्यादा, and he is not liable to pay tax anywhere, मतलब अगर वो कहीं और टैक्स पे करने के लिए लायबल नहीं है तो India में वो बाय डिफॉल्ट में कौन है, रेसिडेंट। मतलब वो दुबई में रह रहा है and not liable to pay tax there, but India से आने वाली इनकम 15 लाख से ज्यादा है तो India में उसे क्या मान लिया जाएगा, रेसिडेंट, डीम्ड एज रेसिडेंट। और अब चल बेटा तू कहीं और पे करने के लिए लायबल नहीं है, भारत सरकार पे टैक्स पे कर, चल तू और कहीं पे करने के लिए लायबल नहीं है, डरना नहीं, हम तेरे साथ हैं, तू यहां टैक्स पे करेगा। तेरे पास घर नहीं है, कोई बात नहीं, भारत तेरा घर है, आ। समझ आ रही है बात? दीदी ने गेम ही बदल दिया। You know this lady always disappoint many people. So, ये लेडी ने गेम ही बदल दिया। लेडी ने क्या बोला, बेटा अगर तू कहीं का नहीं है तो तू हमारा है। समझ में आ रही है बात? It is just acting as an individual, it is just acting as a single person. तेरे को कोई नहीं मिली, आजा तू मेरा है, तू भाई है अपना, भाई है तू अपना। क्या गेम खेला, समझ आ रही क्या? गेम वापस से सुनो। इसके लिए एक, एक बेसिक कंडीशन है, India से एटलीस्ट उसको कितना इनकम आना चाहिए, फिर 15। मतलब ऐसा नहीं कि आपको बाहर है, आप बाहर भी भीख ही मांग रहे हो <laughs> और, और India को आपको रेसिडेंट मान ले। क्या करेंगे India का रेसिडेंट मान के? उन्होंने बोला India से एटलीस्ट कितने रुपए कमा लो, 15 लाख रुपए कमा लो। सो अगर कोई इंडियन सिटीजन है, ये कॉन्सेप्ट सिर्फ इंडियन सिटीजन के लिए, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन के लिए नहीं है। अगर आप इंडियन सिटीजन है who is outside India and coming to visit in India, इस विजिट में भी आप एटलीस्ट कितने रुपए कमा रहे हैं, 15 लाख। हो सकता है कोई मुझसे पूछे sir what is the logic of 15 lakh, खुद एक्ट में भी नहीं दिया क्या लॉजिक लेके इनने 15 लाख बनाया, इन्हें खुद तो सोच के 15 लाख डाल दिया। And he is not liable to pay tax anywhere, ये कहीं और टैक्स पे करने के लिए लायबल नहीं है, काम खत्म। इसको डीम्ड रेसिडेंट मान लेंगे। इसको क्या मान लेंगे, डीम्ड रेसिडेंट। और सर डीम्ड रेसिडेंट ही नहीं, इसे सीधा आर एन ओ आर ट्रीट करेंगे।
रेसिडेंट मतलब क्या, आरओआर या आरएनओआर? लॉ ने कहा से डीम्ड आरएनओआर ट्रीट कर लो, मतलब पूछो भी मत सर फिर अगर आरओआर की कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा होगा डेफिनेटली आरओआर मानो, अदरवाइज जनरल अजम्पशन क्या ले लो, आरएनओआर, काम खत्म। समझ आ रही है बात? चलो आ जाओ लिखो अब। तो डीम्ड रेसिडेंट नाम का कंसेप्ट लेके आ गए, बोले तेरा कोई नहीं, हम हैं तेरे। तो बेटा जिसका कोई नहीं होता उसका income tax जरूर होता है। बच्चा है पूछ रहा है सर अगर टैक्स हेवन कंट्री टैक्स नहीं लेते तो डेक्स कैसे चलाते? बेटा डेक्स नहीं, देश, देश कैसे चलाते? अरे टैक्स नहीं लेते, रेवेन्यू के बहुत सारे अर्निंग है ना, फीस कलेक्ट करते होंगे, जो विजिटर ट्रैवल विजिट करते होंगे ट्रैवल फीस कलेक्ट करते होंगे, जो कंट्री वहाँ पे ऑपरेट कर रही होगी उनसे municipal taxes and other taxes लेते होंगे, income tax नहीं लेते। अदर तो डेफिनेटली रेवेन्यू कलेक्ट करते ना, क्योंकि फिर टैक्स हेवन्स है तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट ही इतना आता, फॉरेन एक्सचेंज बढ़ जाता, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ जाता। There are many ways then ना। Is this done? So deemed resident नाम का कंसेप्ट लेके आए। कंसेप्ट किसके लिए एप्लीकेबल है? रिपीट करो, कंसेप्ट किसके लिए एप्लीकेबल है? यस, अच्छा जी, who is outside India coming to visit in India, उसमें भी उसने कितने लाख से ज्यादा कमाना है? 15 लाख से ज्यादा कमाना है, right? And he is not liable to pay tax anywhere outside India, कहीं और वो टैक्स पे करने के लिए लायबल नहीं है किसी भी रीजन की वजह से। India में उसे क्या मान लिया? रेसिडेंस। और रेसिडेंट भी मान के क्या मान लिया? आर एन ओ आर। अच्छा जी बेटा, ऐसे कैसे? एग्जाम्पल नंबर 5 तुरंत इसी के नीचे, एग्जाम्पल नंबर 5.2 आपके हिसाब से ये क्या रहेगा? बराबर। सो, अ, भाई तेरा नाम क्या है? हाँ Arpit. So Arpit was in Las Vegas from 2010. He was an Indian citizen from Kanpur.
He visit India for every year and earn 22 lakh averagely every year. He is not liable to tax in Vegas or any other country. What will be his residential status? Will your answer change if income is as under from India 14 lakh, from Vegas 14 lakh, total 28 lakh. आपको समझा कि एक बहुत समझदारी से क्वेश्चन में चेंज किया। अगर क्लिक कर गया तो सही जवाब ढूंढ लोगे और एक कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा, और नहीं तो कल तक का इंतजार करो, अगले दिन तो मैं हुई। पहले खुद ट्राई करो, गलती करो। एक बच्चा मुझसे पूछ रहा है, सर मुझे कैसे पता चलेगा उसने फॉरेन में टैक्स पे किया नहीं किया? बहुत सही सवाल है, ये सवाल आपके मन में भी आना चाहिए था, पर सिंस यहां किसी ने नहीं पूछा, मतलब यहां सबको पता है, भाई मैं तेरे को अलग से रिप्लाई करेगा। चाय पिलाओगे? आपने मेरे से सवाल पूछना चाहिए था, सर मुझे कैसे पता चलेगा उसने वहां पर टैक्स पे किया नहीं, मुझे कैसे पता चलेगा सर? बहुत सिंपल है, देखिए इसके लिए, इसके लिए, अ, एक सिंपल सा पॉइंट बताता हूं आपको। सीए फाइनल में, cma फाइनल में एक टॉपिक है डीटी डबल ए, दत्ता, क्या बोलते हैं उसको अपन? दत्ता, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट। दो कंट्री के बीच में ना बेटा अग्रीमेंट होता है टैक्स इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने के लिए। हर कंट्री ये अग्री करती है कि एक दूसरे के साथ टैक्स इंफॉर्मेशन एक्सचेंज किया जाता है। सर कैसे पता करेंगे? यूनिक नंबर, पैन नंबर।
यस और नो? तो इन, अगर कोई इंडियन सिटीजन है यहाँ पे पैसा कमा रहा है, राइट, और जनरली उसका Residential Status India में नहीं है, तो उससे रिलेटेड टैक्स इन्फॉर्मेशन हम कहाँ से मंगा सकते हैं? उस कंट्री से मंगा सकते हैं जिस कंट्री में वो था, या उन सारी कंट्री से मंगा सकते हैं जिन सारी कंट्री में वो था। अब इसका रिकॉर्ड तो कंफर्म रहेगा जिन जिन कंट्री में वो था, यस और नो, थ्रू हिज पासपोर्ट। तो इस तरीके से उसका इंफॉर्मेशन कलेक्ट होता है। यस, चलो जी, सो एक यहाँ पे हमने किया। बताइए इस क्वेश्चन का जवाब क्या है? Arpit was in Las Vegas from 2010. He is an Indian citizen from Kanpur. He visit India every year. Is he an Indian citizen who is outside India coming to visit in India? And averagely 22 लाख रुपए तो कमा ही रहा है and earning more than 15 lakh, not liable to pay tax anywhere. क्या मैं कह सकता हूं he will be, बोलो बेटा, deemed resident as per 6(1)A. More particularly, he will be treated as RNOR. आपके मन में आ रहा होगा सर हम लगभग आज दूसरा दिन है ये डिस्कस कर रहे हैं R O R, R N O R, N R, और बेचैनी सी होगी सर उसने उधर इनकम कमाया इधर कमाया तो क्या। रुको, होल्ड करो। एक बार तुमको ये समझ में आ गया ना कौन आर ओ आर, कौन आर एन ओ आर, कौन एन आर, फिर तुमको वो ऑटोमेटिक क्लिक होता। अभी तुमने 6 की पूरी सीरीज का सिर्फ एक सबसेक्शन पढ़ा है, 6(1, पूरी 6 का एक ही सबसेक्शन पढ़ा है, 6(1। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। Have we done with 6(1? Yes, हमने 6(1 भी कर लिया, 6(1A भी कर लिया। अगर आपको याद हो इंपॉर्टेंट सेक्शंस में से दो इंपॉर्टेंट सेक्शंस हमने खत्म कर दिए, 6(1, 6(1A। अगर आप देखोगे सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेक्शन के नाम पे हम लोगों ने 5 घंटा चलाया, उस दिन का तीन सवा तीन, आज का एक डेढ़ घंटा सिर्फ इंपॉर्टेंट सेक्शंस के ऊपर चले। अब आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, 6(2, Residential Status of HUF. Give the next heading, section 6(2, section 6(2, Residential Status of HUF, Hindu undivided family का Residential Status.
हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का residential status. If control and management wholly or partly situated in India, resident. If control and management wholly situated outside India, non-resident. Ronit पूछा है sir is this liable for foreign who received the Indian citizenship? ये वहाँ का लॉ डिसाइड करेगा ना, ये ऐसा एप्लीकेबल होगा या नहीं बेटा। India का लॉ कैसे बता सकता कि अमेरिका का लॉ क्या होना चाहिए। सर रोनित ने एक और सवाल पूछा, सर व्हाट इफ, व्हाट इफ हमारा अर्पित दोनों जगह टैक्स पे करता है, India में भी पे करता है और लास वेगास में भी पे करता है, तो, तो ऐसे केस में डीटीडब्ल्यू वर्क करता है, जितना टैक्स उसने लास वेगास में पे किया है उसका क्रेडिट उसको India में मिल जाता। Double taxation avoidance agreement, double tax लगने नहीं देते। हम क्या करते, जो टैक्स पे उसने फॉरेन में किया उसका क्रेडिट उसको India में दे देते। ये कैसे बताया जाएगा फाइनल में कवर एक पूरे चैप्टर में, बट इसका क्रेडिट मिल जाता है। He don't pay double tax here and there also, एक जगह जो पे किया दूसरी जगह क्रेडिट मिल जाता। सर अगर इनकम 15 लाख से ज्यादा है तो क्या वो 60 डेज वाला कंडीशन नहीं एप्लीकेबल होगा? बेटा 60 डेज वाला कंडीशन कहाँ एप्लीकेबल है? When he is an Indian citizen and he is paying tax somewhere. 61A को अगर आप देखोगे तो he is not liable to pay tax anywhere, तो 61A लगता, नहीं तो 61A नहीं लगता, हम जनरल कंडीशन लगाएँगे। यस और नो? चलिए आइए, Residential Status ऑफ एचयूएफ। अब यहाँ से तीन Residential Status बहुत स्पीड में निकलते हैं, चेक कीजिएगा। इफ कंट्रोल एंड मैनेजमेंट, क्या बोला बेटा मैंने? कंट्रोल एंड मैनेजमेंट होली और पार्टली, यहाँ पे होली और पार्टली वर्ड लिखा है, होली और पार्टली सिचुएटेड इन India. नाउ आप ये पूछेंगे sir what do you mean by control and management? Sir control and management means decision making authority.
डिसीजन मेकिंग पावर और अथॉरिटी। एचयूएफ से रिलेटेड डिसीजन कहां लिए गए हैं ये देखना होगा। एचयूएफ से रिलेटेड डिसीजन कहां लिए गए हैं ये देखना होगा। एचयूएफ से रिलेटेड डिसीजन कहां लिए गए हैं ये देखना होगा। अगर एचयूएफ से रिलेटेड डिसीजन होली India में लिया या पार्टली भी India में लिया तो रेसिडेंट मान लेंगे। होली इन India लिया, पार्टली भी India लिया तो क्या मान लेंगे? रेसिडेंट मान लेंगे। Let me give you a example. एक हस्बैंड एंड वाइफ थे, हस्बैंड थे दुबई के अंदर में, वाइफ है India के अंदर में, राइट? आपको तो मालूम है डिसीजन सारे India में ही होंगे। हस्बैंड है दुबई में, वाइफ है India में। अब लॉजिकली आपको नहीं लगता कि सारे डिसीजन India में ही होंगे? What is residential status of HUF? Resident. चलिए, आधे डिसीजन दुबई में लिए, आधे डिसीजन India में लिए, अब आपका जवाब? 90% डिसीजन दुबई में लिए, 10% India में लिए, अब आपका जवाब? होली और पार्टली। एक डिसीजन भी India में ले लिया, रेसिडेंट, काम खत्म। यानी क्या मैं बोल सकता हूं एचयूएफ 99% रेसिडेंट ही रहेगा? होली और पार्टली वर्ड यूज कर दिया। I hope you are understanding this. Wholly और पार्टली वर्ड यूज कर दिया। एक डिसीजन भी India में ले लिया आउट ऑफ 10 तो भी रेसिडेंट हो गए। इस तरीके का तो लॉ बनाया इन्होंने। Wholly outside India non resident. अगर कंप्लीट डिसीजन आउटसाइड India लिया जाता है तो non resident. Now logically speaking, logically speaking new age era में ये ढूंढना बहुत मुश्किल है। पूछो कैसे? हस्बैंड दुबई में, वाइफ India में, decision taken on WhatsApp. Where the decision is taken? WhatsApp का सर्वर किधर है? यूएसए। अब डिसीजन किधर लिया मुझे बताओ ना, अब डिसीजन किधर लिया? फिर भी India में। वाइफ के दिमाग में जो आ गया डिसीजन तो वही है। अरे बात है या नहीं है? देखो मैं आपको बताता हूं एक बात, बहुत सिंपल रूल है। जैसे आप मेरे केस में देख लो, हमारे केस में रिलेटेडली मेरे और पल्लवी के केस में टच वुड झगड़े बहुत कम होते। पूछो कैसे? बहुत सिंपल है यार। वो बड़े डिसीजन में नहीं बोलती, मैं छोटे डिसीजन में नहीं बोलता। पूछो कैसे? अरे पूछो ना कैसे? सफल जीवन का राज बता रहा हूं हर लड़के को, जरा ध्यान से सुनना। सफल गृहस्थ जीवन का राज, पूछो कैसे? वो छोटे डिसीजन, मैं छोटे डिसीजंस में नहीं बोलता। पूछो छोटे डिसीजन मतलब मेरा पैसा किधर खर्च होना चाहिए, शॉपिंग किधर होनी चाहिए, स्वास्तिक किस स्कूल में जाएगा, हमने कौन सी कार लेनी है, हमने किधर जाना है घूमने के लिए, ये हो गए छोटे डिसीजन। इसमें मैं कुछ नहीं बोलता। पूछो बड़े डिसीजन, क्या पाकिस्तान ने India पे हमला करना चाहिए?
हमारी देश की इकोनॉमी किधर जा रही है, अडानी जी ने नया बिजनेस कौन सा चालू करना चाहिए, वो बड़े डिसीजन में कुछ नहीं बोलती। आधे झगड़े इधर ही सॉर्टेड है। समझ में आ रही है क्या बात? बराबर है? जरा शायरी से समझाना चाहूँगा, आपको भी जरा दाद देना, ठीक है? <clears throat> अब देखो, आपको तो पता है कभी भी लड़के और लड़की में झगड़ा हुआ तो माफी तो कौन मांगेगा? लड़का, बराबर है या नहीं है? ये तो बाय डिफॉल्ट में हक है। तो ध्यान से सुनिएगा, और इनफैक्ट ये उन लोगों के लिए भी एप्लीकेबल है जो आपके एक टाइम पे बहुत अच्छे दोस्त हुआ करते थे, लेकिन किसी मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण अब खत्म हो चुके हैं। आ गया मुंह का फ्लेवर। अब सुनो कि कुछ इस तरह अपनी जिंदगी को आसान बना लो। वापस सुनो कि कुछ इस तरह अपनी जिंदगी को आसान बना लो। कुछ लोगों से माफी मांग लो और कुछ लोगों को माफ कर दो, बराबर है? तो आधा टेंशन लेने का ही नहीं। इधर आ जाओ, होली और पार्टली। अब ये रियल लाइफ में बहुत मुश्किल है कि एचयूएफ ने एग्जैक्टली डिसीजन कहां लिया। 99% इट इज अज्यूम्ड, 99% इट इज अज्यूम्ड कि वो क्या है बेटा, रेसिडेंट। और क्या आपको पता है, इसको भी सिर्फ रेसिडेंट बना के काम नहीं चलता, इसे भी आरओआर आरएनओआर बनाना पड़ता। आरओआर कब बनेगा? अगर कर्ता सेटिस्फाई कर लेता है सेक्शन 66। कौन सेटिस्फाई कर लेता है बेटा? कर्ता। इफ कर्ता do not satisfy, do not satisfy section 66, done. HUF को भी आरओआर आरएनओआर में कंप्लीट करना पड़ता है। अगर एचयूएफ का कर्ता 66 सेटिस्फाई कर ले, 66 कुछ याद नहीं आ रहा ब्रो, 66 कुछ याद नहीं आ रहा। 2 out of 10 previous preceding year and 730 days in 7 previous preceding year.
किसकी बात कर रहे हैं बेटा? Six six. सो आरओआर की कंडीशन किसको सेटिस्फाई करनी है? कर्ता। अगर कर्ता आरओआर की कंडीशन सेटिस्फाई कर लेता है होल एच यू एफ आरओआर, नहीं तो होल एच यू एफ आर एन ओ आर। राज की बात बताएं, only individual and HUF can be treated as ROR, RNOR, else every other person is either resident or non-resident. Only individual and HUF can be treated as ROR, RNOR, else every other person is either resident or non-resident. तो सिर्फ इंडिविजुअल और HUF ROR, RNOR रह सकते हैं, इंडिविजुअल और HUF को छोड़ के बाकी हर अदर पर्सन या तो रेसिडेंट है या तो नॉन रेसिडेंट है। डन है बेटा? ओके, मुझे बताओ एग्जाम्पल नंबर सिक्स, एग्जाम्पल नंबर सिक्स, एग्जाम्पल नंबर 6.2 का आपके हिसाब से क्या होने वाला है? Vijju Pallu HUF is operating from India. Part of the decisions are taken in USA and part of the decisions taken in India. Vijju satisfies conditions of section 6.6. What will be HUF's residential status?
Will your answer change if whole decision is taken in USA? Point number 1, जिन जिन की बुक्स नहीं है बेटा ऑलरेडी बुक्स डिस्पैच हो चुकी है। हॉलीडेज के चक्कर में हो सकता है एक दो दिन लेट हो जाए, बाकी बुक्स डिस्पैच हो चुकी है। Telegram के ऊपर जब तक के मैंने ऑलरेडी आपके पीडीएफ डाल रखे हैं, एंड अगर आप डेली लेक्चर देख रहे हो तो इन लोगों ने भी अब तक के एक बार भी बुक नहीं खोली है। Yes, point number 1। Point number 2, point number 2, sir और कितने दिन डेमो लेक्चर रहेंगे? इसके आगे और 2 दिन, इसके बाद लेक्चर में सब शिफ्ट हो जाएँगे। जितने लोग ऑनलाइन हैं कृपया मेल रिसीव करके टेक्निकल टीम को कॉल करके प्लीज अपने, अ, यू नो, अ, जो लेक्चर्स है ये एक्टिवेट करवा देना। 10 ही लेक्चर डेमो को थे। मैं टेक्निकल टीम का यहाँ पे नंबर दे रहा हूँ, जितने लोग लाइव में भी बैठे हैं प्लीज अपने गूगल ड्राइव भी एक्टिवेट कर लेना। यस, अपने गूगल ड्राइव भी एक्टिवेट कर लेना। टेक्निकल टीम का नंबर है eight nine five double six five one nine नौ, eight nine five six seven eight four two five four five five. ये आपके टेक्निकल टीम का नंबर है। टेक्निकल टीम बेटा ऑपरेट करती है सुबह साढ़े दस बजे से लेके शाम में छह बजे तक, ठीक है। तो इसके आगे या पीछे आप कभी भी कॉल करोगे कभी रिप्लाई नहीं आएगा, सीधा नेक्स्ट डे आएगा, राइट। तो ये आपका टेक्निकल टीम का नंबर है। बुक्स रिलेटेड क्वेरी है कि सर मेरी अभी बुक्स नहीं आई, बुक्स एटसेट्रा एटसेट्रा, 8956784256 इज द नंबर जहां पे आप बुक रिलेटेड क्वेरी के लिए अप्लाई कर सकते हो। बराबर है मालिक। सेम ऑफिस इस बजे चालू रहता है। संडे सर क्लोज रहता है। सर हमने कल बहुत कॉल किए, किसी ने उठाया नहीं। जो उठाने वाले हैं ना वो व्यक्ति है, इंसान है, उसका संडे होता है, वो सीए नहीं कर रहा है, बराबर ना। तुम्हारा संडे कुछ नहीं रहता, उसका रहता है, बराबर। चलो आ जाओ। हाँ तो भैया यहाँ पे बताइए सर हमारा संडे नहीं होता बोला आपने। हाँ पहला था इसलिए कल मिल गया ना।
सर मतलब, मतलब अगले संडे 6 दिन बाद देखेंगे अपन, धंधे पे ध्यान दो। Vijay Pallu HUF operating from India, part of the decision are taken in USA and part of the decision are taken in India. बोलो HUF का Residential Status क्या रहेगा? R O R. Everybody, because Vijju is satisfying the condition of section 66. Will your answer change? ये होमवर्क है। यस, ये होमवर्क है। अच्छा सर, अ, सर व्हाट अबाउट वो बैकअप लेक्चर का क्या होगा? सब बोल दिया भाई, वापस तुमको कैसे रिपीट करूँ? लेक्चर नंबर 1 में जाके देखो, सब बताया, वैलिडिटी कितनी, डाउट आए तो क्या करना, क्या करना, सब बोला है, एक बार प्लीज चेक करना। इज दिस डन मालिक? 6-2 क्लियर है? आते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे, सेक्शन 6-4, Residential Status of other person. Sir आप 6-3 भूल गए, भूला नहीं, होल्ड किया। If control and management wholly or partly situated in India, तो बोलो क्या resident. If control and management wholly situated outside India, तो नॉन रेसिडेंट। आपको नहीं लगता कट कॉपी पेस्ट हुआ सीधा सीधा? हम्म? सर अदर पर्सन मतलब, बेटा पर्सन की डेफिनेशन याद करो, इंडिविजुअल 6-1 में कवर हो गया, एच यू एफ 6-2 में कवर हो गया, तीसरा कौन सा था? फर्म, लो फर्म यहाँ आ गया। कंपनी के लिए 6-3 है, उसके आगे कौन हो गए? एओपी, बीओआई, लोकल अथॉरिटी, एजेपी, सब इधर आ गए। तो जो उधर नहीं आ रहे वो सब इधर आ गए, अदर पर्सन। सर मेरे कैलकुलेटर में टैक्स प्लस टैक्स माइनस लिखा है, क्या मैं एग्जाम में ये यूज कर सकता हूँ? हाँ। income tax इतना डाइवर्सिफाइड है कि वो एक फंक्शन में नहीं आ सकता। Income tax department understand this. हमारे यहाँ इतने अलग कैलकुलेशन है, साइंटिफिक कैलकुलेटर भी फेल होता।
अब तक तुमको समझ नहीं आया कितने अलग-अलग सरचार्ज रेट है अलग-अलग केस में, तुम मेमोरी में कितना सेव करके जाओगे, 1 2 3, मैक्सिमम 3 फंक्शन सेव करके जाओगे। उधर है जितना तुम उसके सेव करके इस पे दिमाग लगाओगे उतने में तो तुम कॉन्सेप्ट में आंसर निकाल दोगे। सो आपको नहीं लगता पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट ही सेम है? इफ, बोलो बेटा, बोलो जल्दी से, if control and management wholly और पार्टली सिचुएटेड इन India तो रेसिडेंट, नहीं तो नॉन रेसिडेंट। बताइए, ओरल ही इसका जवाब दे दो, कोई क्वेश्चन की जरूरत नहीं। एक पार्टनरशिप फर्म है, part of the decision are taken in India, part of the decision are taken in China, whole decision is taken in India, whole decision taken in China, sorted है मालिक, खत्म। Section 6(3, residential status for companies. आपको नहीं लगता ये पढ़ते ही हमारा सेक्शन 6 खत्म हो जाएगा? इंडियन कंपनी ऑलवेज रेसिडेंट। अगर कोई इंडियन कंपनी है ऑलवेज रेसिडेंट। यस, मैं करता, लिख दूं, foreign company poem in India resident, poem outside India. पंचायती समझ रहे हो? तुमको पहले पोयम समझना है और लिखना। फोकट पंचायती, इज्जत काय नाही बाबा, माझं लग्न करा, लिख ले, है ना, मैं खड़ा इधर। डन। आ बेटा, Residential Status for companies, क्या बोला बेटा मैंने? कंपनीज। कंपनीज के केस में Residential Status क्या रहेगा बेटा? अगर कंपनी इंडियन कंपनी है, कैसी कंपनी बेटा? इंडियन। इंडियन है तो ऑलवेज रेसिडेंट, इंडियन है तो ऑलवेज रेसिडेंट, भले ही वो 100% एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट ही क्यों ना हो। मतलब अगर कोई कंपनी है 100% एक्सपोर्ट करती है पर रजिस्टर्ड India में है, हमेशा क्या मानी जाएगी? रेसिडेंट। मतलब अगर वो भारतीय है तो वो हमेशा रहने क्या वाली है? भारतीय, बराबर है। फॉरेन कंपनी पोयम India में है तो रेसिडेंट, नहीं तो नॉन रेसिडेंट। पोयम India में है तो रेसिडेंट, नहीं तो नॉन रेसिडेंट। अब आप ये पूछेंगे कि सर ये पोयम इंडियन कंपनी के केस में नहीं आता। बेटा नहीं, ये जो कंसेप्ट ऑफ पोयम है ये सिर्फ फॉरेन कंपनी के लिए है। India में कविता होती है, फॉरेन में पोयम होती है। India में क्या होती है बेटा? कविता। फॉरेन में पोयम होती है, तो ये याद रखना, ठीक है। अब पोयम, अब पोयम मतलब क्या होता है बेटा? पोयम का मतलब होता है place of effective management, place of effective management. Sir what do you mean by place of effective management? Covered in finals. आपको इतना ही बनने बताया है। Place where decisions are taken in substance. होता क्या था, foreign company use to avoid tax, वो अपनी मैक्सिमम बोर्ड मीटिंग बाहर रख देते थे, मैक्सिमम बोर्ड मीटिंग बाहर रख देते थे, India में बोर्ड मीटिंग ही नहीं रखते थे, तो कंट्रोल एंड मैनेजमेंट India में दिखता ही नहीं था। And that's why, that's how they use to avoid tax in India. वो बोलते थे भैया हम India में ऑपरेट तो कर रहे हैं लेकिन India में डिसीजन ही नहीं ले रहे। फिर अल्टीमेटली कंसेप्ट चेंज किया गया, पोएम का कंसेप्ट इंसर्ट किया गया, और पोएम का कंसेप्ट इंसर्ट करके बोला गया कि भैया डिसीजन कहाँ के लिए इन सब्सटेंस लिया जा रहा है रादर देन डिसीजन कहाँ लिया जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट। अगर डिसीजन India के लिए हो रहा है, प्लेस ऑफ इफेक्टिव मैनेजमेंट, उसका इफेक्टिव मैनेजमेंट कहाँ हो रहा है India में, तो उसको हम क्या मान लेंगे? रेसिडेंट। उसको हम क्या मान लेंगे? रेसिडेंट। लेकिन ये डिसीजन कैसे, कब, क्या, ये सब आपको फाइनल में कवर्ड है। ये सब आपको कहाँ कवर्ड है? फाइनल में। तो आपको सिर्फ इतना ही कंटेंट दिया हुआ है, place of effective management is in India, resident otherwise non resident. Yes और नो? चलो फटाफट 6 2 6 3 6 4 रिपीट करो और ब्रेक ले लो। 6 2 if control and management wholly और पार्टली सिचुएटेड इन India तो रेसिडेंट, नहीं तो करता सेटिस्फाई 6 6, करता डू नॉट सेटिस्फाई 6 6। अगर करता 6 6 सेटिस्फाई कर रहा है तो आरओआर, नहीं तो आरएनओआर। बाजू करो, other person if control and management only और पार्टली सिचुएटेड इन India तो रेसिडेंट, नहीं तो नॉन रेसिडेंट। क्लियर है? बाजू करो, Indian company always resident, foreign company POEM in India, POEM outside India, POEM in India resident, नहीं तो सॉर्टेड है मालिक। यस, मिलता हूं आपसे ब्रेक के बाद। बाय बोलो बच्चों।
अच्छा, कुछ बच्चों से रिक्वेस्ट है, मतलब अगर उनको ऐसा लगता है कि भैया ये जो 10 मिनट्स का ब्रेक है ये बहुत छोटा हो रहा है या something and they are bringing in tiffin, तो प्लीज यहीं खा लेना, ऐसा टेंशन मत लेना। मतलब लेक्चर के बीच में खा लेना, ऐसा भूख लग रही है तो दिमाग मत लगाना, और लेक्चर चल रहा मैं कैसे खाऊं, खा लेना। तुमको दिन भर बैठना होता है, it is really not possible कि तुम सब चीज उसी टाइम में कर लो।
पास कैपिटल गेन वहाँ डिस्कस करेंगे।
तो ये शेयर्स पे आता है डिबेंचर्स।
देख, अगर ये शेयर्स एंड डिबेंचर्स पे आया 112 ए, अगर ये शेयर्स एंड डिबेंचर्स पे नहीं है, लेट्स से लैंड बेचा, गोल्ड बेचा, असेट बेचा, 112, ठीक है। हाल फिलहाल में ये दो क्लासिफिकेशन समझो, ये कैसे निकलता है, लॉन्ग कब होता है, शॉर्ट कब होता है, ये पूरा एक चैप्टर है, आएगा, डोंट वरी।
सर वो हम सीडीसी में क्रू मेंबर को जब जाते हैं, मतलब वो सीडीसी को जो टाइम रहता है उसमें हम जाने का और आने का भी टाइम इंक्लूड करते हैं, पर अपन Residential Status में
सर्टिफिकेट पे जितने दिन लिखे हैं उतना पीरियड एक्सक्लूड कर दे, बचा हुआ सब India में मान ले।
हाँ। हाँ, पर सर्टिफिकेट में अगर बस
सर्टिफिकेट में लिखा होता है date of signing on on the ship and date of signing off of the ship, वो मेंशन्ड होता है। तो जितना पीरियड लिखा है उतना पीरियड सीधे एक्सक्लूड करना, बचा हुआ सब India में।
पर और सर, पर हम Residential Status काउंट करते वक्त जो दिन जाता।
है वो भी काउंट करते और जो दिन आता है वो भी काउंट करते हैं। पर
बराबर है। अब ये दो पीरियड अगर सर्टिफिकेट में मेंशन्ड है तो ये दो पीरियड को भी एक्सक्लूड करना है।
अरे मतलब फर्स्ट जून को वो जाने वाला है तो वो हम रेसिडेंशियल
सुन बेटा, सपोज वो फर्स्ट जून को जाने वाला है, तेरा, तेरा क्वेश्चन इतना है सर, जब वो जा रहा है और जब वो आ रहा है वो दिन तो हम India में काउंट करते हैं, बराबर है। ये जनरल रूल हो गया। लेकिन शिप क्रू मेंबर के लिए जिस दिन वो जा रहा है और जिस दिन वो आ रहा है ये भी सर्टिफिकेट में लिखा होता है, तो वो भी एक्सक्लूड कर देते हैं।
Thank you.
अभी ये है who is outside India and visit India, तो अगर कंडीशन में विजिटिंग India नहीं होगा
हम्म, हम्म, जनरल प्रोविजन अप्लाई करेंगे।
अगर अपन ने रजिस्टर की है Indian company it's situated in tax haven,
हम्म, Indian company कैसे सिचुएट होते हैं टैक्स हेवन में?
sir register उधर है, उधर ही,
Obviously no. If the company is registered here, how can they operate in tax haven? Haldiram situated in India, they can sell the product in tax haven. How can they be, uh, situated in there?
तो फिर अगर एच यू एफ का भी लिया तो उसमें, the whole family lives in lives outside India, तो the decision making obviously like evidently it will be outside India, so it's considered to be non-resident.
Hmm. Non-resident.
Also, Finance Act and Finance Bill is the same thing.
No. Finance bill when approved became Finance Act. Finance bill when approved became Finance Act. क्योंकि आते जब बे-, आ, जब बजट दिया जाता है दैट्स अ बिल, फिर इसका डिस्कशन होता है, डिस्कशन के बाद जब अप्रूव हो जाता है तो उसको हम फाइनेंस एक्ट का पार्ट बनाते हैं। यस सर, एक बच्चा ऑनलाइन मेरे से पूछ रहा है, यस आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी आ जाओ। Yes sir, welcome after the break. एक बच्चा मेरे से पूछ रहा है सर ये R O R, R N O R, N R निकालने का पर्पस क्या है? पता चलेगा अब, आज ही पता चलेगा। Yes sir, R O R, R N O R, N R का ऑब्जेक्टिव क्या निकालने का पता चलेगा। Sir example number 3 6 please. कौन सा 3 कौन सा 6? नितिन थोड़ा सा क्लियर करो, समझ नहीं आ रहा आपका doubt. Yes, welcome after the break. अगर आप देखें तो अब तक हम लोग क्या कर रहे थे, सेक्शन नंबर 6। अब सेक्शन नंबर 6 से हम लोग जा रहे हैं नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर। सेक्शन नंबर 6 से हम लोग जा रहे हैं नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर, सेक्शन नंबर 5। हम लोग इस पूरे चैप्टर में या तो आरओआर कर रहे थे, आरएनओआर कर रहे थे, एनआर कर रहे थे for the purpose of individual या एचयूएफ, या तो रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट कर रहे थे for the purpose of other person, या तो रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट कर रहे थे for the purpose of other person. अब, अब हम चल रहे हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के ऊपर, नेक्स्ट सेक्शन के ऊपर। The next section is section number 5, scope of total income.
Scope of total income. Sir ध्यान से सुनिए, असेसी इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो हम मेजरली तीन पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं, आरओआर, आरएनओआर या एनआर। Do you agree? और ये दो तरह के की इनकम जनरेट कर सकते हैं, एक इंडियन इनकम, दूसरी फॉरेन इनकम। चलो एक मैट्रिक्स बनाओ। अगर असेसी इंडिविजुअल एचयूएफ है, आपके मन में जो सवाल आ रहे थे ना सारे कि सर ये इंडियन इनकम है क्या, सर ये फॉरेन इनकम है क्या, फिर ये किधर टैक्स होगी, इन सब का जवाब अब मिलेगा, इस कंसेप्ट्स पे मिलेंगे। सेक्शन नंबर 5, स्कोप ऑफ टोटल इनकम। कैसे सेक्शन बताता है कैसे हम टोटल इनकम कंप्यूट करेंगे किसी भी व्यक्ति की। सेक्शन बताता है कैसे हम टोटल इनकम कंप्यूट करेंगे किसी भी व्यक्ति की। अगर इंडिविजुअल एचयूएफ है तो या तो वो आरओआर होगा, या तो वो आरएनओआर होगा, या तो वो एनआर होगा, depending upon his residential status. Yes no. अगर वो अदर पर्सन है, ए मेरा लाला, यहाँ पे तीन लाइन छोड़ देना इस चार्ट के नीचे, तीन लाइन छोड़ देना इस चार्ट के नीचे। अगर वो अदर पर्सन है तो या तो वो रेसिडेंट होगा या तो वो नॉन रेसिडेंट होगा। हाँ, ये भी कमाएगा तो दो ही तरह की इनकम, या तो ये इंडियन इनकम होगी या तो ये फॉरेन इनकम होगी। कमाएगा तो दो तरीके की इनकम, या तो ये इंडियन इनकम होगी या तो ये फॉरेन इनकम होगी। भाई मेरे भाई, हम सेक्शन 6 से सेक्शन 5 पे चले गए, बदल गए हैं वो भैया। Is this done? Check. Scope of total income. अगर असेसी इंडिविजुअल एचयूएफ है, ये वाले पार्ट को बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, प्लीज ध्यान से सुनना। अगर कोई भी व्यक्ति है, अगर कोई भी व्यक्ति है, ये इंडिविजुअल एचयूएफ है, ये तीन ही परसेंट में क्लासिफाई हो रहा था, अब तक हम इसे तीन ही पार्ट में क्लासिफाई कर रहे थे, R O R, R N O R, N R, do you agree? और अगर ये अदर देन इंडिविजुअल एचयूएफ है तो हम इसे दो ही पार्ट में क्लासिफाई कर रहे थे, या तो आर या तो एनआर।
अब ये दो ही तरीके की इनकम कमा सकते हैं, या तो इंडियन इनकम या तो फॉरेन इनकम। अब आप ये पूछेंगे sir what do you mean by foreign income? इतना गजब का डेफिनेशन है, मोहब्बत हो जाएगी तुम्हें बनाने वाले से। Foreign income is an income which is not an Indian income, which is not an Indian income. वो तुमने बचपन में सीरियल्स देखे थे? क्या दिन थे यार, सीरियल देखा करते थे, यू नो। कौन भूल सकता है भाई सीआईडी? वो नहीं, सीआईडी में एसीपी प्रद्युमन, राइट? दया, अगर लाश कुएँ से मिली है इसका मतलब लाश गिल्ली होगी, पता लगाओ उसे कुएँ में फेंका किसने था। याद आ रहा है तुमको? क्या दिन थे यार भाई, टीएमओसी के, वो भी पुराने वाले सीरियल्स याद आ रहा है? आज भी खाना खाते वक्त वही देखना पसंद है अपने को। क्या दिन थे यार, कार्टून देखा करते थे बे। क्या क्या ओ, नहीं हम ये नहीं देखते, ये नोबिता शिनचैन नहीं देखते थे हम लोग। अपना time Tom and Jerry, Shaktimaan, Shaktimaan bro, Saturday के दिन स्कूल से आके याद आ रहा क्या, क्या दिन थे ये। नोबिता शिनचैन, ये वही, अ, कार्टून है क्या, स्कूबी डू, यस, वो, वो पेंसिल वाला था ना यार, वो शाका लाका बूम बूम, ये सीरियल हुआ करते थे बे। ये आज के शिनचैन मुँह तक सीधा नहीं। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, स्वास्तिक देखता है, देखो मैं तो नहीं देखता, स्वास्तिक देखता है, मेरे को बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, वो नोबिता और शिनचैन का क्या लफड़ा है, अलग अलग है क्या दोनों? और वो नो, नोबिता और सुजुका, वो क्या गेम क्या है? वो ब्लू वाला कौन है? वो डोरेमोन है। ये एक और कॉन्सेप्ट है बीच में। अच्छा ये डोरेमोन का क्या लफड़ा है? वो फ्यूचर से आया है, और ये, अ, नोबिता ये प्रेजेंट में है, ये फ्यूचर में आया है। और वो सुजुकी, अरे वो है ना उसमें लड़की, वो, वो क्या है, वो क्या है, वो क्या लफड़ा है? ओ दे आर बेस्ट फ्रेंड्स। ओह, तो वो एक वो, वो जो उसमें एक और बंदा है मेरे जैसा दिखता है, जियान मोटा सा, उसका क्या लफड़ा है लाइफ में? वो क्या कैरेक्टर है? वो सिंगर है, गाना गाता है। सरप्राइज, एक मोटे लड़के गाना गा सकते हैं? नहीं तो सीरियल का बेस क्या है?
गैजेट्स कौन बनाता है? डोरेमोन मतलब वो लड़का जो लड़की से प्यार करता है, वो ब्लू वाला। अच्छा वो ब्लू वाला, ओहो, वो गैजेट्स बनाता है। गैजेट क्यों चाहिए? नोबिता की मदद के लिए। और नोबिता लफड़े में क्यों है? हाँ, वो जियान के कारण। कितना कॉम्प्लिकेट करके रखा है प्रोसेस को, कितना सिंपल प्रोसेस है। टॉम एंड जेरी, चूहा बिल्ली को पकड़ता। यस और no? The cat is behind mouse, game over. कितना सिंप्लीफाई करना है इसको समझने के लिए। जबरदस्ती एक जियान आ रहा, वो तकलीफ दे रहा है, फिर ये रोबोट फ्यूचर में जाके लेके आ रहा। कितना लफड़ा है जीवन में, सीधा भी नहीं बोल रहे। इससे बेटर छोटा भीम, गांव में तकलीफ आई, लड्डू खाया, गेम खत्म। ऐसे सीरियल अपने को पसंद आते हैं जिसमें खाना इन्वॉल्व हो। ऐसे सीरियल अपने को पसंद आते हैं, खाना इन्वॉल्व हो। एटलीस्ट क्या है, देख दो तरीके के लोग रहते हैं, एक जीने के लिए खाते, दूसरे खाने के लिए जीते। अपन बहुत सिंपल है, अपन दूसरे में बहुत सिंपल कंसेप्ट है, अपन दूसरे में। भाई साहब तुमको इतनी अलग अलग प्लेस पर, कितने लोग पुणे से बाहर से हैं? हाँ, तो, और माँ, माँ कसम पूरा पॉपुलेशन ही इधर पुणे के बाहर से। <laughs> भाई साहब मैं आपको बताता हूं, अगर आपको, अगर आपको मतलब एक एक स्पॉट बताऊंगा, इन स्पॉट्स पे जरूर जाना, मतलब एकदम आह वाला प्लेस है। पहला प्लेस आपके सामने मैं आज डिस्क्लोज कर रहा हूं, ठीक है। रात में आपको डेढ़ बजे दो बजे भयानक मस्त ठंडी का माहौल, अच्छा सा समा, हाँ मतलब वैसा ही अच्छा सा समा और एकदम गजब की प्लेस पे जाने का है, जहां पे बेहतरीन कॉफी, हॉट बॉर्नवीटा, गरम मैगी चीज डाल के, पिज्जा ऐसा स्लाइस निकाले कि पहले वो बाहर, ऐसे अगर आइटम खाना है वो भी सस्ते रेट में। कैसा? सस्ते रेट में। गाड़ी उठाने का, रात में जाने का, बावधान, बावधान में है जीजाई कैफे। बावधान, बावधान में है जीजाई कैफे। तीन सौ रुपए में तीन लोगों का पेट भरता, इतना गजब का स्पॉट है। और वहां जाके क्या ऑर्डर करना मैं पहले बता दे रहा हूं। देख भाई अपन फूडी है, अपन पहले बता देते क्या है क्या नहीं है। उतनी जगह जाकर के बिंदास वो चीज खाना, जीवन भर मेरा नाम लोगे। वहां जाके सीधा पाव भाजी मंगाना, शेजवान नूडल्स मंगाना, ठीक है। नॉनवेज खाते हो तो पता नहीं, अपन नॉनवेज वाले नहीं है तो श-, क्या बोला मैंने, पाव भाजी मंगाना, शेजवान नूडल मंगाना, हॉट बॉर्नवीटा अगर तुम्हें गर्म पसंद है तो। अरे गरम पीना प-, गरम पीना पसंद है तो ठीक है, हॉट बॉर्नवीटा और या तो फिर कोल्ड कॉफी, ठीक है। ये चार आइटम कंफर्म वहां पे मंगा लेने का और कंटिन्यू में चलते रहने देने का। अगर आपको चाय के साथ बहुत सारी चीजें पसंद है तो नीचे साइड जाएं।
दो ऐसे डेक है, ठीक है, ऊपर परिवार वालों के लिए है, समझ गए ना आप? और नहीं समझे तो कोई बात नहीं बेटा, पोगो। तो अगर आपको पच्चीस रुपए वाली चाय पसंद है नीचे जाएं, अगर आपको दस रुपए वाली चाय पसंद है आप ऊपर आए। एज सिंपल एज गेम। समझ में आ रही बात? पर भाई साहब, और कभी भी रात में दस बजे के बाद जाओ, ऐसा पुणे मुंबई एक्सप्रेस हाईवे दिखता, भयानक सुपर पुणे मुंबई एक्सप्रेस हाईवे दिखता, उधर ऐसे ग्रिल लगी हुई है, बैठ जाओ एक घंटे तक के, इतना मजा आएगा। बाजू में पहाड़ है, ठंडी हवा लगती रहेगी। जिन लड़कियों को ठंडी ज्यादा लगती है उनने दो कपड़े पहन के जाने के उधर, समझ में आया? फोकट फैशन के चक्कर में उधर जाके लड़के के कपड़े नहीं उतरवाने के, उतार के दे दे रहा जैकेट, मेरे को ठंडी लग रही, पहले ही बता रहा, दो लेकर के जाने के, है ना? नहीं तो पहले फैशन के चक्कर में दीदी पहन के जाती है, सेम तुम्हारा क्या, पल्लवी का भी ये लफड़ा है, उधर उधर पहन के जाते हैं नॉर्मल कपड़े, उधर ठंडी, अरे दीदी आपको ठंडी लग रही है, ए, अरे तुम्हारा ठंडी लग रही है, काय को एसी के सामने बैठने का, एसी के नीचे बैठने का, दूर बैठो जरा। जिन लड़कों को गर्मी लग रही है उनका क्या? तो, तो अंडरस्टैंड, ये जगह जाना। दूसरा, इफ यू लाइक चाइनीज और दैट टू वेज चाइनीज, बहुत बेहतर, मतलब पुणे का सबसे बेहतरीन चाइनीज बता रहा हूं। ऐसा प्रेस्टीज पॉइंट से बाहर निकलो, लेफ्ट मारो, सीधा जाओ एसपी बिरयानी, एसपी बिरयानी के अपोजिट में गोकुल चाइनीज है, ठीक है। संडे के दिन अगर आठ बजे खाना खाने की इच्छा है, वहां पे सात बजे जाने का। बेहतरीन चाइनीज दो सौ से ढाई सौ रुपए के अंदर में तुमको पेट भर के एकदम जबरदस्त चाइनीज मिलने वाला है, बराबर। आज के समाचार यहां खत्म हुए हैं। और किसी को कुछ आइटम पूछना है कि बाद में कभी बताऊंगा, थोड़ा सा पहले ये दो टेस्ट करके आ जाओ, ठीक है। रात में तीन बजे अचानक से तुम्हारी इच्छा होती है कि भूख लग रही है, ठीक है, तीन स्पॉट बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। पहला, अगर आपको पोहा खिचड़ी ये सब खाने की इच्छा है, नल स्टॉप, ठीक है। नल स्टॉप का पसंद नहीं आए, मान लो नल स्टॉप वाले एरिया में नहीं हो, आप दूसरे एरिया में हो, तो डेक्कन पे मिलता पोहा बहुत टेस्टी, डेक्कन पे बिल्कुल केएफसी के नीचे। आप उस एरिया में नहीं हो, आप रेलवे स्टेशन साइड हो या कोरेगांव पार्क साइड हो, कोरेगांव पार्क आप गए हो थोड़ा मेडिटेशन करने के लिए, बराबर है। कोरेगांव पार्क में लेन नंबर टू थोड़ा अंधेरा रहेगा, ठीक है, इधर नहीं देखना, इधर नहीं देखना, ऐसा सीधा जाना, इधर उधर नहीं देखना। आपको लगेगा गाड़ियां आत्मा है, गाड़ियां हल रही है, आत्मा है, ऐसा सीधा जाने का, ठीक है। एंड पे पहुंचोगे वहां पे आंटी की चाय मिलती, आप गलत समझ रहे हो। अरे नाम ही वही है, मेरी क्या गलती है, नाम ही वही है। आंटी की चाय मिलती, मैगी पास्ता और मैगी पास्ता मिक्स मिलता, ना मैगी ना पास्ता, मैगी पास्ता मिक्स खाना, बोलना पेरी पेरी डाल के दो, ठीक है। उसके साथ लेना चाय और बाकी आपकी इच्छा, बराबर है। ये तीन चीजें पहले कर लो, उसके बाद आगे आओ कॉन्सेप्ट पे ध्यान देते हैं। सर आप जोमेटो में पार्ट टाइम, सर आप जोमेटो में पार्ट टाइम जॉब करते हो क्या? अबे शेयर होल्डर ओनर है मैं। क्या रे, क्या पार्ट टाइम? देख भाई, अप, अपना फंडा क्लियर है, इधर इतनी दूर आए, खा पी के सुखी रहने का, पढ़ाई तो करना ही है, खा पी के सुखी रहो, मरना तो कैसे भी है, खा पी के मरो, आत्मा तो संतुष्ट रहे। देख ऐसा कभी नहीं होना चाहिए, देख ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि तू किसी दिन थोड़ा सा बूढ़ा हुआ, तेरी एज हुई, तेरा पोता पोती आकर के तेरे को बता रहे दादाजी दादी जी आपको मालूम है ऐसा वैसा, आपने उल्टा ये बोलना चल बे बाप को मत सिखा। You have two kind of attitude. अच्छा बेटा ऐसा है, अच्छा जाएँगे अपन, हाँ दूसरा चल बाप को मत सिखा। You have two kind of attitude. तुम डिसाइड करो तुमको क्या चाहिए। खुद सब इतने कांड करके बैठ जाओ, तुम्हारे किस्से नहीं कांड होने चाहिए, तुम्हारे किस्से नहीं कांड होने चाहिए। चल आजा बेटा। सर एफसी रोड का बताओ, एफसी रोड, एफसी रोड में भी खाना ही खाने जाओगे? कमाल करते हो यार, वहाँ बिरयानी बट रही है, तुम्हें खाना खाना है। चलो कंसेप्ट पे आओ, आजा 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 बेटा, कंसेप्ट पे आजा। सो आइए आइए आइए। एक लड़का कह रहा है सर इससे अच्छा मेडिटेशन करें। करना बेटा, तेरा गोल है तेरे को अकेले जीना है। यहाँ सबके सपने मिनिमम तीन बच्चे चाहिए, बराबर है कि नहीं? तू करना। अभी देख मैं तुम्हारे को <laughs> समझ, अभी के, कैसा है, तुमको दो पर्सन दिखाता। अभी इसके बाद जो लॉ के लिए आएगा ना, साधु आदमी एक, ठीक है, तुमको मेडिटेशन सीखना is the best person, believe me. मतलब तुम उससे लॉ के अलावा कुछ ले सकते हो ना, मेडिटेशन सीखो, ही इज द बेस्ट पर्सन। उधर शांति वाली चीज है जरा, पीस पेस। उसको ऑप्शन मिले ना कि भाई तेरे को क्या करना है, वो बोलेगा भाई दो घंटा पीस मेडिटेशन करना है, शांति में बैठना है। मेरे को ऑप्शन मिले मैं पार्टी करेगा। उसको ऑप्शन मिले कमाना है नहीं कमाना है, वो बोलेगा शांति में बैठेंगे। मेरे को ऑप्शन मिले कमाना ही है, ऑप्शन नहीं है। तो ऐसा अपने अपने गोल्स है, किसी का गोल गलत नहीं है, सबके अपने अपने गोल्स है, किसी का गोल गलत नहीं है। चलो आ जाओ कंसेप्ट पे आते हैं, अब धंधे पे ध्यान देते हैं। वन टू थ्री स्टार्ट। हाँ जी भैया, स्कोप ऑफ टोटल इनकम, अगर आप देखेंगे हमने R O R R N O R को दो पार्ट में डिवाइड करके रखा है। हमने R O R R N O R को कितने पार्ट में डिवाइड करके रखा है? दो। बोलो ना क्या था? दो। Indian income, foreign income. What is foreign income? An income which is not an Indian income. जो इंडियन इनकम है ही नहीं वो कौन सी इनकम बन गई बेटा? फॉरेन इनकम। ठीक है, यानी अब पहले मुझे इंडियन ढूंढनी पड़ेगी। अरे बहुत गंदे लोग हो बाय गॉड, छी छी, शिव शिव शिव। अब हमें इंडियन इनकम ढूंढनी पड़ेगी। An Indian income is point number one, received in India. Indian income includes definition, आय हाय हाय, इस पे काजल लगाओ जरा। Indian income includes income received in India, income received in India. अगर आप इनकम India में रिसीव कर रहे हैं भाई और बहनों, इंडियन इनकम बन जाएगी। कौन सी इनकम बन जाएगी? Indian income. Let me understand, let me tell you some things. Indian income मान लीजिए ये था अंडरटेकर, अंडरटेकर ये था, इसका हाथ निकाल लो, जॉन सीना, ये था जॉन सीना। ठीक है, लड़कियों ये दो कैरेक्टर है डब्ल्यू डब्ल्यू ई के, ठीक है, लड़कियों को बताना, लड़कों को पता रहेगा, लड़कियों को भी पता है, बहुत बढ़िया बेटा, कैसे लड़न की लड़की है देखो। <laughs> चलो आओ बेटा, राइट। लेकिन भाई साहब डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखने में क्या मजा आता था यार, क्या लाइफ थी साला, किधर आ गए यार जीवन में, राइट। अभी, अभी भी आता है डब्ल्यू डब्ल्यू ई? काय पे आता, कौन से चैनल पे आता? Sony TV, Sony entertainment, Sony 10, okay, ऐसा भी कोई चैनल है, बढ़िया। आओ आओ आओ। रिसीव्ड इन India, सपोज कर ले Undertaker is a non resident, John Cena is a non resident, बराबर है। They had enter into a transaction, they had enter into a transaction जिसका पैसा कहाँ रिसीव हुआ? पैसा रिसीव हुआ इन India. कौन सी इनकम बन जाएगी बेटा? Indian income. ट्रांजैक्शन किसके बीच में हुआ है? इररिलेवेंट। वापस से सुनिए, ट्रांजैक्शन किसके बीच में हुआ? इररिलेवेंट। पैसा अगर India में मिला तो ये कौन सी इनकम बन गई? Indian income. ट्रांजैक्शन किसके बीच में हुआ? इररिलेवेंट। सो मान लीजिए विजय और एक नॉन रेसिडेंट के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ जिसका पैसा India में मिला, कौन सी इनकम बन गई? Indian income. कौन सी इनकम बन गई? Indian income. दो नॉन रेसिडेंट के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ, पैसा India में मिला, इंडियन इनकम। दो रेसिडेंट के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ, पैसा India में मिला, कौन सी इनकम बन गई बेटा? Indian income. सो पहला, अगर पैसा India में मिला ये इंडियन इनकम मानी जाएगी, received in India. B, deemed to be received in India.
Deemed to be received in India, section 7 and 8, section 7 and 8, deemed to be received in India. ओहो भाई साहब क्या बोल रहे बेटा, deemed to be received in India. हम अज्यूम करेंगे कि ये पैसा मिले India में, हम अज्यूम करेंगे ये पैसा मिले कहाँ है बेटा, India में। तो सेक्शन 7 सेक्शन 8, बेटा कुछ याद आ रहा क्या? पहले कहाँ जाएँगे, 6, 6 से कहाँ जाएँगे, 5, 5 से कहाँ जाएँगे, 7 8 9। लिंक समझ रहा है? Section 7 deemed to be received in India, deemed to be received in India and dividend from Indian company, dividend from an Indian company. एक बात समझ के चलो बेटा, सबसे पहले सेक्शन 8 2 मिनट में पढ़ के सब, यू नो, बहुत सिंपली खत्म करते हैं, राइट? पॉइंट नंबर 1, received in India, deemed to be received in India. अगर इंडियन कंपनी ने डिविडेंड दिया, income always deemed to be received in India, भले ये डिविडेंड आउटसाइड India ही क्यों ना मिलाओ। अब we all know that Reliance in limited के अंदर में मार्क जुकरबर्ग का स्टेक है। Mark Zuckerberg is a non resident. Reliance company ने अगर डिविडेंड दिया, ये डिविडेंड कहाँ दिया, यूएसए। मार्क जुकरबर्ग के लिए ये कौन सी इनकम बन जाएगी, इंडियन इनकम। समझ में आ रही है बात? सो, अगर इंडियन कंपनी ने डिविडेंड दिया, income always deemed to accrue और arise in India. Indian company ने डिविडेंड दिया, income always deemed to accrue arise in India. समझ में आ रही बात? Indian company income always deemed to accrue और अराइज इन India. दे दिया वैष्णवी के पास, right? This is as per section 8 and 9। यहां लिख के रखिए हाल फिलहाल में, थोड़ी देर बाद समझेगा। Section 8 and 9 done. Section 7 deemed to be received in India, contribution to RPF beyond 12% of salary up to 12% exempt. Interest on RPF beyond 9.5% of salary.
Up to 9.5% per annum exempt. Contribution to pension scheme. Fourth, conversion of URPF to RPF. Conversion of URPF to RPF. Is this done? Check. Yes. आ जाओ बेटा। Deemed to be received in India, हम ये अज्यूम करेंगे ये पैसा India में ही मिल गया। कंट्रीब्यूशन टू आरपीएफ, बेटा आरपीएफ रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड, इसे हम कहते हैं आरपीएफ, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। मान लीजिए पैसा मैंने आपको ना देके आपके बिहाफ पे प्रोविडेंट फंड में जमा करा दिया, क्या ये मैं कह सकता हूँ that you received the amount? Because ultimately उस अकाउंट से पैसा विड्रॉ करने का राइट तो आपके पास है। तो मैंने आपके हाथ में सैलरी ना दे करके सैलरी के अलावा आरपीएफ में भी कंट्रीब्यूट कर दिया, तो क्या मैं कह सकता हूँ your total salary is whatever the salary plus the amount made as a contribution to RPF, ये टोटल अमाउंट आपकी इनकम हुई। So contribution to RPF beyond 12% of salary, beyond 12% of salary, 12% of salary से ऊपर। सर 12% ऑफ सैलरी के ऊपर ही क्यों? 12% तक एग्जम्प्ट किया है। सो सपोज एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय के बिहाफ पे 15% आरपीएफ में डिपॉजिट किए, कितना परसेंट टैक्सेबल है? 3%। 3% ऑफ सैलरी एम्प्लॉय के हाथ में इनकम मानी जाएगी। 3% ऑफ सैलरी एम्प्लॉय के हाथ में क्या मानी जाएगी? Income. Interest on RPF beyond 9.5%, 9.5% per annum के ऊपर, 9.5% ऑफ सैलरी, ये गलत वर्ड है यहाँ पे, 9.5% पर एनम सिर्फ।
Interest on RPF beyond 9.5%। ये जो पैसा आपके बिहाफ पे डिपॉजिट किया जा रहा है, इस पे इंटरेस्ट भी जनरेट हो रहा है, क्योंकि ये प्रोविडेंट फंड का पैसा बैंक अकाउंट में रखा जाता है, इस पे इंटरेस्ट जनरेट होता है। ये इंटरेस्ट 9.5% तक के एग्जाम्प्ट है। सपोज अगर 11% इंटरेस्ट मिल रहा है प्रोविडेंट फंड के ऊपर, सो 11 माइनस 9.5 बचा हुआ अमाउंट कहां टैक्स हो जाएगा? India, assuming that it is an Indian income. तीसरा, contribution to pension scheme. Employer employee के बिहाफ पे पेंशन स्कीम में भी कंट्रीब्यूट करता है। इन तीनों कंसेप्ट, ये चारों कंसेप्ट को हम सैलरी में फिर एक बार पढ़ेंगे इनका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। Contribution to pension scheme, employer employee के बिहाफ पे पेंशन स्कीम में कंट्रीब्यूट करता है। ये जो पेंशन स्कीम के अंदर में वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, ये जो पेंशन स्कीम के अंदर में वो कंट्रीब्यूट कर रहा है, ये भी अज्यूम किया जाता है that it is received in India. भाई लॉजिकली बात समझना, मैंने पैसा तेको ना दे करके तेरे गूगल पे पे दे दिया, is it received by you only? At the same time मैंने तेरे को पैसा ना दे करके एज ए एम्प्लॉयर मैंने तेरे बिहाफ पे रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए पैसा दे दिया, it is received by you only. Provident fund and pensions both are retirement benefits. Last, conversion of URPF to RPF. Sir, URPF, unrecognized provident fund, URPF, unrecognized provident fund. बहुत सारे बच्चे हैं ऑनलाइन, कंटिन्यूअसली सवाल पूछे जा रहे हैं, मैं आपको बोल बोल के थक गया। रुको जरा, सबर करो, होल्ड ऑन। अरे कंसेप्ट तो खत्म होने दे, मैं तेरे से एंड में पूछूंगा ये सवाल, इधर इनकम मिली तो क्या, उधर इनकम मिली तो क्या। पहले कंसेप्ट तो समझ ले बेटा, अभी बहुत समझना बाकी है जीवन में, है ना, बहुत कुछ समझना बाकी है। तू अभी है ना ये टाइपिंग पे टाइम वेस्ट करके कुछ भी नहीं पा रहा है। यहाँ पे जितने लोग हैं उनको तो बहुत अच्छे से समझ गया कि एंड तक के कुछ उनके पास सवाल नहीं बचने वाले, तू भी बहुत जल्दी समझ जा। इधर बस एंड में कुछ सवाल नहीं बचने वाले, बस होल्ड कर ले। मैं बहुत अच्छे से जानता हूं, मैंने आपको पहले दिन भी बोला था, सब्जेक्ट इतना प्यारा है क्योंकि इसमें दोनों ऐसे वर्ड है जो दोनों इंटरेस्टिंग है। पहले इनकम और दूसरा है टैक्स। पहला आदमी को चाहिए और दूसरा आदमी को चाहिए ही नहीं, और यही कॉन्ट्राडिक्शन है, बराबर है कि आदमी को दिल तो लगाना है पर दिल टूटने से भी डरता है। अरे यही तो तकलीफ है, आदमी को दिल भी लगाना है और दिल टूटने से भी डरता है। अरे यस और नो, याद रख बेटा। लेकिन इससे ज्यादा एक बहुत गहरी बात कहने जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना, कि दोस्त वही जो भीड़ में खोने ना दे, दोस्त वही जो भीड़ में खोने ना दे, ख्वाब वही जो रात भर सोने ना दे।
होल्ड कर, आएगा, सब आएगा, रुक जा। तो हम कहां हैं? सेक्शन 5। सेक्शन 5 में दो वर्ड मिले, आपको तो पता है मैं एवरेज बच्चा है, मैं ढूंढने निकल गया। Indian income, foreign income. Foreign income मतलब वो इनकम जो इंडियन है ही नहीं। इंडियन इनकम ढूंढने निकले, रिसीव्ड इन India, पैसा India में मिला, ट्रांजैक्शन किसके बीच में हो रहा है, irrelevant, taxable in India, deemed to be received in India. हम कुछ इनकम को अज्यूम करेंगे ये India में ही मिली है। पहला, अगर इंडियन कंपनी डिविडेंड दे रही है, चाहे वो India में दे चाहे वो आउटसाइड India दे, हम अज्यूम कर लेंगे वो इंडियन इनकम है। दूसरी चीज, सेक्शन 7 कहता है चार चीजें deemed to be received India मानी जाएगी। अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के बिहाफ पे आरपीएफ में कंट्रीब्यूट कर रहा है या पेंशन स्कीम में कंट्रीब्यूट कर रहा है बियॉन्ड 12%, उसके ऊपर इंटरेस्ट मिल रहा है बियॉन्ड 9.5%, ये सब deemed to be received in India माने जाएंगे। लास्ट है यूआरपीएफ टू आरपीएफ में कन्वर्जन। अब पूछो ये क्या है? इतने तेजस्वी लोग थे भारत के सर, यूआरपीएफ का जो फाइनल अमाउंट होता है ना वो टैक्सेबल होता है। जब मैच्योरिटी पे फाइनल अमाउंट मिलता है ये टैक्सेबल होता है, अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। जबकि रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड का जो फाइनल अमाउंट है ये क्या होता था, एग्जम्प्ट। तो लोग क्या करते थे, रिटायरमेंट से पहले, इतने तेजस्वी लोग थे भारत के, रिटायरमेंट से पहले यूआरपीएफ को आरपीएफ में कन्वर्ट कर देते थे। फायदा क्या होता था, टैक्स पूरा का पूरा एग्जम्प्ट हो जाता। कई सालों बाद income tax department को समझ में आया ये लोग तो हमें <laughs> बेवकूफ बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? बेवकूफ बना रहे हैं। बस उन्होंने कह दिया बेटा किसी दिन अगर यूआरपीएफ टू आरपीएफ कन्वर्ट कर दिया ना, उसको भी इंडियन इनकम मान के टैक्स कर देंगे, उसको भी इंडियन इनकम मान के क्या कर देंगे, टैक्स। income tax बड़ा छोटा हुआ करता था, वो लॉ लाते तुम तोड़ देते, वो लॉ लाते तुम तोड़ देते, वो लॉ लाते तुम तोड़ देते। इस चक्कर में लॉ बड़ा हो गया। समझ आ रही है बात? तो ये ऐसी बड़ा नहीं ये एक एक एक, एक साला वो लॉ लेके आते तुम तोड़ देते। आगे चल के कुछ टॉपिक्स आएंगे, जैसे एक टॉपिक आएगा एएमटी, वहां पे तुम फैन हो जाओगे अंबानी फैमिली के, फैन हो जाओगे। सर एक झलक बताता हूं बस उसकी। 84-85 में वीपी सिंह सर थे, सन 84-85 में, the then Dhirubhai Ambani. उन्होंने एक लॉ लेके आया मैट, बराबर है, तो मैट लेके आया, जैसी मैट लेकर के आया उन्होंने क्लेम किया कि इस लॉ को कोई तोड़ ही नहीं सकता। Thanks to Dhirubhai Ambani, तुरंत उसी 6 महीने में तोड़ के दिखाया। और चोरी नहीं, प्लानिंग, लॉ में लूप होल थे, बराबर है। अगले साल उनने लूप होल को भरा, बोला अब इसको कोई नहीं तोड़ सकता, फिर तोड़ दिया भाई ने। तीसरे साल अब तो इस लॉ को कोई तोड़ ही नहीं सकता, भाई ने फिर तोड़ दिया। चौथे साल वीपी सिंह सर ही नहीं रहे।
करीब 10 साल बाद, करीब 10 साल बाद 97 98 का टाइम आया, पी चिदम्बरम साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे। उन्होंने बोला अब हमने इस लॉ को इतना मजबूत कर दिया है कि इसको कोई तोड़ नहीं सकता। बाप नंबरी बेटा 10 नंबरी, मुकेश अंबानी साहब तन्नाक से लॉ तोड़ के दिखाया, और एक बार नहीं करीब 4 बार। उसके 5 साल बाद उन्होंने बोला कि भाई अब इस लॉ को कोई तोड़ ही नहीं सकता, अनिल अंबानी साहब। <laughs> फिर थोड़ा, तो ये तोड़ा मतलब एग्जैक्टली क्या किया, they use the wordings of law in such a fantastic way कि उन्होंने पूरा लॉ ही ब्रेक कर दिया। Let me give a very brief example, जैसे मैं आपको बताता हूं, हम कभी भी बैलेंस शीट या पीएनएल एक ही बनाते हैं। हैव वी एवर थॉट कि एक कंपनी एक ही ईयर के लिए दो भी बना सकती है? हमने कभी थॉट ही नहीं दिया। अंबानी फैमिली बोली रिस्ट्रिक्शन किधर है, तुमने ऐसा कहीं लिखा है कि एक साल के लिए दो पीएनएल दो बैलेंस शीट नहीं बनते? इतने गजब के लोग थे, दो पीएनएल बैलेंस शीट बनाया, एक रखा शेयर होल्डर के सामने जिसमें डेप्रीसिएशन रेट कम था, जिस चक्कर में प्रॉफिट ज्यादा दिखा, और दूसरा income tax के सामने रखा जिसमें डेप्रीसिएशन रेट ज्यादा था, प्रॉफिट कम दिखा। अकाउंट्स में कहां लिखा है एक साल के लिए एक से ज्यादा पीएनएल बैलेंस शीट नहीं बन सकता? तुमने रोका ही नहीं, हम आगे बढ़ गए। <laughs> अरे तुमने कोई रिस्ट्रिक्शन लगाई नहीं, पूरे संकेत थे आगे बढ़ने के। भाई साहब दो PNL balance sheet, income tax department को कई साल लगे समझने के लिए भाई कर क्या रहा है। शेयर होल्डर खुश हुए जा रहे हैं रिलायंस से, income tax को, income tax को कहीं कुछ नजर ही नहीं आ रहा जीवन में, प्रॉफिट तो कम दिख रहा है इसका, शेयर होल्डर क्यों खुश है, क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं जब कंपनी में प्रॉफिट नहीं है। तब जाकर के उन्होंने ऐसा दोनों ओपन किया, बोले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ला। एक एम्प्लॉय की गलती ने पूरा भांडा फोड़ दिया। अगर एम्प्लॉय ने क्या किया, income tax department ने बोला पीएनएल लेके आओ, उसने क्या बोल दिया मालूम है, सर कौन सा वाला। <laughs> अगर ये ना होता तो भाई साहब गेम ही बाहर नहीं आता कि इधर दो पीएनएल बैलेंस शीट चल रहे। मैटर कोर्ट में गया, बोले भैया ये तो दो पीएनएल बैलेंस शीट, इधर का डेप्रिसिएशन रेट अलग, उधर का डेप्रिसिएशन रेट अलग, ये क्या मजाक लगा के रखा है। Ambani family in the court, law इनने कब बोला दो नहीं बनाना, इनने कब बोला? अरे ऐसा थोड़ी ना होता है, पर मेथड ऑफ अकाउंटिंग तो सेम ही रहेगा। कहां लिखा है? ये क्या बोला आपने, method of accounting should remain same, accounting policies should remain same. ऐसा कहीं लिखा क्या तुमने, accounting policy should remain same, depreciation rate should remain same? ऐसा तुमने कहीं लिखा ही नहीं। कोर्ट नहीं लिखा है क्या? व-, अ, ये तो, ये तो कॉमन सेंस है ना सर, सबको पता है। सबको नहीं पता होता लक्ष्मण, बोलना चाहिए था। लॉ income tax department हारा था, अगले साल अमेंडमेंट, अगले साल अमेंडमेंट। उनने बोला बेटा for the purpose of accounting, accounting policy, accounting method should remain same. दे, और इस चक्कर में फिर ए एस वन बनाया गया। अकाउंटिंग की methods unless and until there is a reasonable reason change कर सकते नहीं। तेजस्वी लोग हैं भारत के। यूआरपीएफ को एंड में जाके पता है, एंड में जाके यूआरपीएफ क्या हो जाने वाला है, टैक्सेबल। यूआरपीएफ को आरपीएफ में कन्वर्ट कर दिया। भारत सरकार को समझ में आया ये लोग तो हमें हाँ, बेवकूफ, गलत वर्ड नहीं, बेवकूफ बना रहे हैं। उन्होंने क्या किया, बोल दिया भैया ये भी कहाँ टैक्सेबल माना जाएगा, India. कलल का। सो कौन सी इनकम इंडियन इनकम होगी, received in India, deemed to be received in India. तीसरा, अक्रूड और arised in India, accrued और अराइज्ड इन India. सर मान लो ये थे आपके विज्जू सर, विज्जू सर का बैंक अकाउंट था आईसीआईसीआई बैंक में, विज्जू सर का बैंक अकाउंट था, विज्जू सर का बैंक अकाउंट था आईसीआईसीआई बैंक में। विज्जू सर ने बैंक को क्या किया बेटा, इंस्ट्रक्ट किया to credit the interest accrued और arised in India, accrued और arised in India even if received outside India, even if received outside India. तो विज्जू सर का बैंक अकाउंट था आईसीआईसीआई बैंक में, विज्जू सर ने इंस्ट्रक्ट किया बैंक को to credit the interest in Dubai account. मेरा ये इंटरेस्ट कहाँ क्रेडिट कर दो, दुबई अकाउंट में। Wait a moment, wait a moment, बोलो, whether the interest accrued or arised in India, accrue या अराइज कहाँ हुआ, जनरेट कहाँ हुआ, India में। डे बाय डे अक्रू कहाँ हुआ, India में। Just because it is received outside India, उसको India में टैक्स करेंगे या नहीं करेंगे, करेंगे। सो अगर कोई इनकम India में अक्रू या अराइज हुई है, भले ही रिसीव आउटसाइड India क्यों ना हुई हो, इसे इंडियन इनकम मान करके India में क्या किया जाएगा, tax. Let me give you an example. बच्चों को मैंने India में पढ़ाया, ठीक है, बच्चों को मैंने बोला बच्चों पैसा डिपॉजिट करो in my Mauritius bank account. Don't you think it was a very easy method to evade the tax?
बच्चा कर देता, बच्चा बोल रहा है मेरे को पढ़ने से मतलब है, किधर पैसा जा रहा है मेरे को क्या लेन देना है। ये सुनो, आपने आया, आपने क्लास के लिए पेमेंट किया, क्यूआर स्कैन करके पेमेंट कर दिया, आपको पता है क्या वो अकाउंट किधर है? नहीं, मेरा ऐसा बोलने का कुछ मतलब नहीं है, पर मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि अगर ऐसा है भी, सर्विसेज कहाँ दी जा रही है? India. अक्रू या अराइज कहाँ हुई? India. टैक्सेबल कहाँ होगी? India में, even though the amount is received outside India. Sir पर फिर वो वाली कंट्री भी तो इस पे टैक्स लेगी, हाँ या हाँ? हाँ लेगी ना, बिल्कुल लेगी। सर फिर तो ये डबल टैक्सेशन हुआ, हुआ, पर डबल टैक्सेशन को अवॉइड करने के लिए एक अग्रीमेंट बनता है दो कंट्री के बीच में, डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट। जो टैक्स तुम वहाँ पे करोगे उसका क्रेडिट तुमको कहाँ मिलेगा? India. पे दोनों जगह करो, करोगे, लाइबिलिटी दोनों जगह आएगी, एक जगह का क्रेडिट दूसरी जगह मिल जाएगा। At the same time non resident जब India आके कमाता है वो India में टैक्स देता है, पर फिर India में पे किया हुआ टैक्स का क्रेडिट उसको कहाँ मिल जाता है? Outside India. समझ में आई बात? सो 1 2 3 स्टार्ट। अक्रूड और अराइज इन India. अगर पैसा अक्रू या अराइज India में हुआ है, भले ही रिसीव आउटसाइड India हुआ, भले ही रिसीव आउटसाइड India हुआ, it will be taxable in India, assuming as an Indian income, assuming as an Indian income. D, deemed to accrue or arise outside in, deemed to accrue or arise in India, deemed to accrue or arise in India. Section number 9, very important. Section number 9, very important. Wait a moment. क्या सेक्शन नंबर 9 को हमने ऑलरेडी इंपॉर्टेंट कैटेगरी की लिस्ट में डाला हुआ है? समझ आ रही है बात? आपको समझ आ रहा है? धीरे धीरे चैप्टर का अंत आ रहा है। छह, छह से पांच, पांच से सात, आठ, नौ। क्लियर है? हम कहाँ आ गए बेटा? 9 पे। सर सेक्शन 9 नोट्स का पेज नंबर 5 देखोगे तो सेक्शन 7 भी दिखेगा और सेक्शन 9 भी दिखेगा, ठीक है, राइट। अच्छा जी सर, सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज कल से बुक कैरी करना चालू करें।
ठीक है। कल से बुक कैरी करना चालू करें, जिसका एडमिशन नहीं हुआ एडमिशन करवा करके फटाफट बुक ले और बुक कैरी करना चालू करें, क्योंकि मेरे को कल से हद पार हो गई तो परसों से आपका बुक्स लगेगा ही लगेगा, ठीक है। जितने बच्चे ऑनलाइन है और उनके बुक नहीं आई है, डोंट वरी, मैं आपको पीडीएफ ऑलरेडी दे रहा हूँ, राइट। बट यहाँ जितने बच्चे हैं आपको यहाँ पे बुक लगने ही वाला है कल से, राइट। चलिए सेक्शन 9 को देखते हैं, इस लिस्ट को देखिए, यस, इस लिस्ट को देखिए, ये पूरी लिस्ट दी है, income out of business connection, salary earned in India से लेकर के कैपिटल एसेट। इसको सबसे पहले यहां पे आकर के लिखो रेफर नोट्स, इन सब के पीछे एक एक एग्जांपल डालेंगे अपन, ठीक है। रेफर नोट्स हम शुरुआत यहां पे करेंगे, 912 से हम शुरुआत करेंगे। बिजनेस कनेक्शन सबसे एंड में डिस्कस करेंगे। बिजनेस कनेक्शन कब डिस्कस करेंगे? सबसे एंड में। यहां से पहले शुरुआत करेंगे salary earned in India, salary earned in India. अच्छा जी आ जाओ, सैलरी अर्न्ड इन India सबसे पहले पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 2 से शुरुआत की हमने, सैलरी अर्न्ड इन India. आपके नोट्स देखो कैसे बनाए हुए हैं, अगर आप देखोगे नेक्स्ट पेज पे ही आपके पूरे डायग्राम सहित बनाया है, आपके नोट्स पूरे थ्री डी में बने हुए हैं। It's a complete three D along with examples, right. और बहुत सारे बच्चों के पास अभी बुक्स नहीं है, इसलिए मैं जानबूझ के बुक्स को हाथ नहीं लगा रहा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के पास नहीं है, फिर उनको ऐसा फील नहीं आना दूसरों के पास है मेरे पास नहीं है, इसके लिए बस इसके लिए, राइट। मैं बोला यहाँ पे सेम एग्जाम्पल, सेम ही एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ। आप लोगों को अब तक समझ में आ चुका होगा, जो इधर चल रहा वही exact it is cut copy paste notes में चल रहा, ठीक है। सैलरी अर्न्ड इन India, क्या बोला है बेटा? सैलरी अर्न्ड इन India. सबसे पहले एक बात दो बार रिपीट करें, सबसे पहले एक बात दो बात रिपीट कर ले। सेक्शन 9 नॉन रेसिडेंट के लिए है, वापस से वो बोलो, सेक्शन 9 नॉन रेसिडेंट के लिए, सेक्शन 9, अरे सेक्शन 9, सेक्शन 9। इस पूरे सेक्शन को समझने के लिए आप हमेशा दिमाग में एक ही चीज रखेंगे, सेक्शन 9 ने India में ये इनकम अर्न करी तो क्या।
सेक्शन 9 किसके लिए बेटा? नॉन रेसिडेंट के लिए। क्लियर है? अच्छा, जितने बच्चे लाइव देख रहे हैं, एक भी मैसेज मत करना, एक भी सवाल मत पूछना जब तक कि पूरा कंसेप्ट खत्म ना हो जाए। एट द सेम टाइम आप सब भी, आज मैं ये बोलूँगा ही नहीं, any student any kind of doubt please come, आज का ये कॉन्सेप्ट है ही नहीं, ये पूरा कल तक खत्म होने देना। एंड कल खत्म होते ही आपके जितने सवाल थे डे 1 से लेके यहां तक के, उसका गारंटी सब वाइप ऑफ हो जाएंगे। सिर्फ सुनना। <clears throat> Salary earned in India, suppose कर लो, क्या कर लो, सपोज विदेशी, मिस विदेशी नॉन रेसिडेंट ज्वाइंड Ekatvam academy, miss विदेशी ज्वाइंड एकत्वम अकेडमी, ठीक है, she worked in India but salary credited to her account in Russia. पता नहीं क्या समझ आता है लोग। शिव शिव शिव। हम्म, तुम लोग मेरे को बिगाड़ रहे हो, पता है ना? हम्म, मैं बेचारा सीधा साधा बच्चा। ओ मिस विदेशी एकत्वम अकेडमी में आती है, एकत्वम अकेडमी में वर्क करती है। उनकी जो सैलरी है, do you want go mad, उनकी जो सैलरी है, उनकी जो सैलरी है उस बैंक अकाउंट में क्रेडिट किया। Come on, can she have a bank account in India and Russia as well? अरे हो सकता है कि नहीं? सो उसका सैलरी फॉरेन में क्रेडिट किया। अब मुझे एक बात बताइए, she worked in India and the amount is received outside India, is this income treated as Indian income? ये जो इनकम वो कमा रही है, ये कौन सी इनकम मानी जाएगी बेटा? Indian income. अक्रू या अराइज कहाँ हो गई बेटा? India में। तो अगर कोई भी व्यक्ति India में काम कर रहा है, भले ही वो नॉन रेसिडेंट ही क्यों ना हो, काम India में किया, आपको लगता है इंडियन उसको छोड़ेंगे? आई मीन इंडियन गवर्नमेंट उसको छोड़ेंगे? Obviously not. आपको लगता है इंडियन गवर्नमेंट उसको छोड़ेगी? नहीं, उसने यहां काम किया, यहां पैसा देना पड़ेगा। यस, सो विदेशी की इनकम कहाँ मानी जाएगी? India, क्योंकि उसने काम कहाँ किया है बेटा? India में। काम India में किया, इंडियन गवर्नमेंट छोड़ने वाली नहीं है, इंडियन गवर्नमेंट लेके रहेगी। We are only discussing about tax. See, I am responsible for what I said, not what you understood. बराबर है? आप कुछ भी सोच सकते हैं। मैं जानता हूं आप में से बहुत सारे बच्चे फाउंडेशन से आए हैं, स्पेशली जो एकत्वम वाले हैं, बराबर है कि नहीं? उनका कुछ भी झोपड़ा हो सकता है, मेरे को बहुत अच्छे से मालूम है। ये सुनो, चलो next point, next point, salary from government to Indian citizen for services rendered outside India. Third point लिखिए, salary to Indian citizen outside India by Indian government. अब बेटा समझो, सपोज इंडियन गवर्नमेंट थी, इंडियन गवर्नमेंट ने पे किया मिस्टर सलमान, जिनका नाम रखा गया टाइगर, बराबर है, और इन्हें एक मिशन पे प्लेस किया गया इन इराक, बराबर है। रॉ एजेंट्स, फॉरेन एम्बेसी में वर्क करने वाले इंडियन पीपल, राइट। अब इंडियन गवर्नमेंट ने सलमान भाई, कौन बेटा? सलमान भाई, इनका यू नो निकनेम रखा गया था टाइगर, इन्हें इराक एम्बेसी में रखा, बराबर है। अब जरा ध्यान से सुनिए, सलमान भाई इंडियन सिटीजन, सलमान भाई कौन बेटा? Indian citizen. अगर इंडियन गवर्नमेंट इंडियन सिटीजन को पे कर रही है कहां बेटा? आउटसाइड India, तो इनको तीन तरीके की इनकम आउटसाइड India मिल सकती। पहला, इनको सैलरी मिल सकती, दूसरा इनको अलाउंस मिल सकता है जिसको हम कहते हैं फॉरेन अलाउंस, और तीसरा इनको परक्विजिट मिल सकता है। परक्विजिट का मतलब होता है benefit in kind. For example, इनको हाउस दे दिया आउटसाइड India, रहेगा कहाँ बेचारा इराक में, एक टजीव किधर रहेगा, घर दे दिया। Yes और no? Is this done?
चलो चेक करो बेटा, check check check. Indian government Indian citizen को मेनली तीन चीज दे रहा है, जो परक्विजिट और अलाउंस है ये पूरे के पूरे एग्जाम्प्ट है अंडर सेक्शन 10 सबसेक्शन 7। सैलरी टैक्सेबल है as Indian income. Sir allowances क्या होते हैं? बेनिफिट इन कैश, वहाँ पे डेली अलाउंस दिया उनके डेली खर्चे के लिए, बेनिफिट इन कैश। डीए दिया, डियरनेस अलाउंस दिया, मोबाइल अलाउंस दिया, ये सब अलाउंस हो गए। परक्विजिट्स बेनिफिट इन कैश, वहाँ पे कार अरेंज करके दी, वहाँ पे रहने के लिए घर दिया, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। खाना बनाने वाली एक लेडी दी, साफ सफाई करने वाली बाई दी, बेनिफिट इन काइंड। इन्हें क्या कहा जाएगा बेटा? बेनिफिट इन काइंड, परक्विजिट बोला जाता है इन्हें, एक अलग नाम दिया गया, क्या दिया है बेटा? Perquisites. So Indian government Indian citizen को दे रही है आउटसाइड India, ये सैलरी टैक्सेबल है, लेकिन अलाउंसेस एंड परक्विजिट क्या है बेटा? एग्जाम। अलाउंसेस एंड परक्विजिट क्या है बेटा? एग्जाम। सपोज कर लो, सपोज कर लो यही अगर इंडियन गवर्नमेंट ने फॉरेन सिटीजन को दिया होता आउटसाइड India, क्योंकि वहाँ के भी तो कुछ लोग होंगे ना जो एम्बेसी में वर्क कर रहे होंगे, इंडियन एम्बेसी में, this is not taxable in India. So Indian government ने फॉरेन सिटीजन को दिया outside India, this will not be taxable in India, क्योंकि वो पैसा रिसीव भी आउटसाइड India कर रहा होगा, सर्विसेज भी उसकी आउटसाइड India है। सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट ने जिनको अपॉइंट करके आउटसाइड India भेजा है उनके लिए ये लॉ एप्लीकेबल है। सर सपोज कर लो, कोई नालायक मेरे से जरूर पूछ सकता है, सर सपोज कर लो अगर यही रिलायंस इंडस्ट्री में किसी इंडियन सिटीजन को, इंडियन सिटीजन को टीसीएस ने इंडियन सिटीजन को आउटसाइड India भेजा, इसका सैलरी क्रेडिटेड इन India, इसका सैलरी क्रेडिटेड आउटसाइड India, बताइए टैक्सेबिलिटी क्या होगी? कॉमन सेंस लगाओ। रिलायंस हो गया, टीसीएस हो गया, टाटा हो गया, सीधे शब्दों में इंडियन कंपनी। इंडियन कंपनी ने इंडियन सिटीजन को आउटसाइड India भेजा काम करने के लिए, बताइए सैलरी क्रेडिट हुई उसकी India में, is it taxable? Received in India deemed to be Indian income. ये कौन सी इनकम बन जाएगी बेटा? Indian income. What about salary credited भी उसकी फॉरेन अकाउंट में है, Not an Indian income. Sir क्यों? सर्विसेज भी बाहर रेंडर कर रहा, अक्रू भी आउटसाइड India हुआ, रिसीव भी आउटसाइड India हुआ, नॉट टैक्सेबल। अक्रू भी आउटसाइड India हुआ, रिसीव भी आउटसाइड India हुआ, नॉट टैक्सेबल। India में एक चीज तो चाहिए, इंडियन इनकम। इंडियन इनकम होनी चाहिए। अगर इंडियन इनकम है मतलब या तो वो रिसीव India में होना चाहिए या तो वो अक्रू अराइज India में होना चाहिए। तुमने आउटसाइड India भेज दिया, इंडियन सिटीजन होने से India में टैक्स नहीं लग जाएगा। We all know citizenship has nothing to do with residential status. हम सिटीजन के बेसिस पे टैक्स नहीं कर रहे, रेसिडेंट के बेसिस पे टैक्स कर रहे हैं। अब अक्रू या अराइज भी India में नहीं है तो टैक्सेबिलिटी India में आती नहीं। ये जो लॉ है ये एप्लीकेबल ही किसके ऊपर है? जब इंडियन गवर्नमेंट मिस्टर टाइगर को लेट से चाइना में दिया, सैलरी टैक्सेबल होगी, अलाउंसेस एंड परक्विजिट क्या होने वाले हैं बेटा? एग्जाम। देख रहे हो, सेम चीज सेम एग्जांपल यहाँ पे भी चल रहा है। ओके, सो इंडियन कंपनीज पे ये लॉ है ही नहीं, ये लॉ बनाया ही इंडियन गवर्नमेंट के लिए। ये लॉ बनाया है किसके लिए? इंडियन गवर्नमेंट्स के लिए। चल बेटा सेक्शन 9 पे वापस आते हैं। कहाँ है section 9? Section 9, salary earned in India, salary from government to Indian citizen for services rendered outside India. Logic समझ में आ रहा है दोनों का? तीसरा, dividend from an Indian company. अभी थोड़ी देर पहले हम समझ के आए हैं, थोड़ी देर पहले हम समझ के आए, फिर भी समझ लो। अगर रिलायंस फेसबुक को, सेम एग्जांपल है जो हमने दिया था, रिलायंस फेसबुक, फेसबुक रिलायंस में इन्वेस्ट करता है, रिलायंस डिविडेंड पे करता है, this dividend is taxable in India. So Indian company dividend दे रही है, income always deemed to accrue और arise in India, taxable in India. Dividend के बाद interest payable by specified person. वाह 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 वाह। Fourth point, fifth point, interest payable to non resident, interest payable to non resident. Sir suppose कर लीजिए, ध्यान से सुनिए, फोकस करिएगा। सर अब कैसे करें?
कंसेप्ट ध्यान से सुन लड़कों, इधर फोकस करो, कॉन्सेप्ट इधर है, ठीक है, ध्यान से सुनना, हाँ नहीं तो इधर फोकस करते बैठेंगे, बराबर है ना। आपको इधर नहीं इधर फोकस करना है, समझ आ रही है बात? आपको इधर फोकस करना है लाइफ में। आओ इधर, अब इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट देखिए। अगर इंडियन गवर्नमेंट किसी नॉन रेसिडेंट को इंटरेस्ट दे रही है, non resident also include foreign company, तो नॉन रेसिडेंट का मतलब सिर्फ यही नहीं है, नॉन रेसिडेंट का मतलब फॉरेन कंपनी भी है। अगर इंडियन गवर्नमेंट किसी नॉन रेसिडेंट को इंटरेस्ट पे कर रही है, sir interest on what? Interest on maybe security, interest on loan, anything, आप इंटरेस्ट दे रहे हो, सिक्योरिटी पे दे रहे हो, लोन पे दे रहे हो, बॉन्ड पे दे रहे हो, डिबेंचर पे दे रहे हो, त्याच्याशी आपल्याला काही घेणदेण नहीं। अगर इंडियन गवर्नमेंट नॉन रेसिडेंट को दे रही है या फिर रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट को दे रहा है इंटरेस्ट, सर काय के लिए? एनीथिंग, सिक्योरिटीज पे, बॉन्ड्स पे, शेयर पे, डिबेंचर, किसी भी चीज पे दे रहा है। Yes, Indian government non resident को दे रही है, रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट को दे रहा है, या फिर नॉन रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट को दे रहा है for business in India. Non resident किसको दे रहा है? नॉन रेसिडेंट को। यहां लिखिए फॉर बिजनेस और profession in India, for business और प्रोफेशन इन India, ब्रैकेट में लिखो एनआर के बाजू, फॉर बिजनेस और profession in India, for business oblique profession in India. ये क्या पे कर रहे हैं? इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। किसको पे कर रहे हैं? नॉन रेसिडेंट को। Such interest will be taxable in India, such interest will be taxable in India. So ध्यान से सुनिए क्या लिखा है, बहुत मस्त पॉइंट लिखा है, एकदम कड़क। अगर कोई भी, बोलो जल्दी से, इंडियन गवर्नमेंट किसको दे रही है? इंटरेस्ट पे कर रही है, किसको बेटा? Non resident. Non resident include foreign company. एक मिनट, इंडियन गवर्नमेंट क्यों देगी इंटरेस्ट? क्यों? इंडियन गवर्नमेंट भी तो लोन ले सकती है, आईएमएफ से लोन नहीं लिया है क्या? ये सुनो, इंडियन गवर्नमेंट दे रही है और रेसिडेंट दे रहे हैं नॉन रेसिडेंट को। For example Reliance Communication to SoftBank China, यस, या फिर non resident engaged in business और प्रोफेशन इन India, ये पे कर रहे हैं अनदर नॉन रेसिडेंट को। सच इंटरेस्ट इज ट्रीटेड एज, बोलो ना बेटा, Indian income. Such interest is treated as Indian income और नॉन रेसिडेंट के हाथ में वो India में टैक्सेबल हो जाएगा। नॉन रेसिडेंट के हाथ में वो India में क्या हो जाएगा? टैक्सेबल। ये सुनो, आप मुझे बताइए, विजय ने बैंक ऑफ चाइना से लोन लिया, विजय नॉन रेसिडेंट को इंटरेस्ट पे कर रहा है, whether that interest is taxable in India? Yes और यस? यस। ये इंटरेस्ट इंडियन इनकम बनेगा उस नॉन रेसिडेंट के लिए और उस नॉन रेसिडेंट से टैक्स लिया जाएगा। आपके मन में एक सवाल आ सकता है, सर गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा उसने किसको इंटरेस्ट दिया, किसको कमाया, किसने कमाया, कितना कमाया, गवर्नमेंट को कैसे पता चलेगा? देने वाला चप्पी देता देता टीडीएस काट के, देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के। अगर ये सामने वाले के हाथ में इनकम है, इन तीनों के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये टीडीएस क्या करेंगे? डिडक्ट। ऑप्शन ही नहीं है। इन तीनों के हाथ, इन तीनों को क्या करने की जरूरत है? टीडीएस डिडक्ट करना है। सिंपली सामने वाले को पेमेंट रिसीव होने से पहले उसका कट जाता टैक्स, रिसीव होने से पहले ही कट जाता। अब गवर्नमेंट को बाय डिफॉल्ट में पता है कि इसने इनकम कमाई है, और अब पता ही नहीं, गवर्नमेंट ऑलरेडी उस पर टैक्स कलेक्ट कर चुकी है। याद है मैंने आपको चैप्टर वन में बताया था टीडीएस कैसे वर्क करता है। पेमेंट देने से पहले आप उसका काट लेते हैं टैक्स। ये सुनो, सो अल्टीमेटली अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट को टेंशन है ही नहीं टैक्स कैसे वसूला जाएगा नॉन रेसिडेंट से, क्योंकि जिम्मेदारी ही इन पे डाल दी कि तुमको टैक्स काटना है। किसी नालायक के मन में सवाल आ सकता है, सर देने वाले ने काटा ही नहीं तो, देने वाले ने काटा ही नहीं तो। पॉइंट नंबर वन, देने वाले के लिए ये एक्सपेंडिचर है, हाँ या ना? ये एक्सपेंडिचर का डिडक्शन मिलता ही नहीं उसको। income tax मानती है एक्सपेंडिचर तुमने किया ही नहीं अगर टीडीएस नहीं काटा तो। मतलब अल्टीमेटली किसके हाथ में टैक्स हो गया वापस? देने वाले के हाथ में। तो सपोज मान लीजिए नॉन रेसिडेंट आई, नॉन रेसिडेंट आके बोलती है हाय विजय, काम बोल, विजय सुनना मैं एक नॉन रेसिडेंट हूँ, प्लीज मेरा टीडीएस मत काटना। कैसे कर रहा है, मैं तेरे डेली कस्टमर हूँ ना। नहीं अरे एक मिनट, प्लीज। हाँ देख, प्यार मोहब्बत की बात अलग है, यहां मेरे को काटना पड़ेगा। But why you are deducting tax? हमारे कंट्री में तो टैक्स ही नहीं लगता। वहां क्या हो रहा है मेरे को ये देखना है, मेरे भारत में क्या हो रहा है। अगर मैंने तेरा टीडीएस नहीं काटा तो ये मेरा खर्चा क्लेम नहीं करने देंगे, मेरा खर्चा क्लेम नहीं हुआ तो पैसा खर्चा होने के बावजूद भी मेरा प्रॉफिट ज्यादा दिखेगा। अरे भैया पीएनएल खर्चा क्लेम नहीं करने दे रहे मेरे को, तो मेरा प्रॉफिट बढ़ा हुआ दिखेगा, तेरे चक्कर में मेरे को देना पड़ेगा टैक्स। प्यार मोहब्बत वाली बात अलग है, जरूरत पड़े आधी रात में बोला, पर प्रॉब्लम यह है कि मैं यहां ये नहीं कर सकता। कम ऑन यार, क्या फर्क पड़ रहा है, इतना दे देना। हाँ हाँ एक मिनट, बात इतनी होती तो समझ भी लेता। प्रॉब्लम ये है कि फिर ये मेरे पे इंटरेस्ट भी लगाएंगे for non deduction of tax, ये मेरे पे पेनल्टी भी लगाएंगे non deduction of tax, plus एक और पेनल्टी लगाएंगे under reporting miss reporting of income which extend up to 200%। तो बेबी तेरे 10 में, तेरे 10% के चक्कर में मैं मेरे 200 तो नहीं लगा सकता ना, समझ रहे हैं? 10% 200, इसमें मेरा घर जाएगा। समझ में आया? तो किसी के मन में अगर ये सवाल भी है कि इसी ने नहीं काटा तो इसके पास ऑप्शन नहीं है, इसको काटना ही पड़ेगा, नहीं तो इसमें इसका घर जाएगा। अब समझ में आया, ये क्लैरिटी आ गई। तो नॉन रेसिडेंट का कटेगा ही टीडीएस, काटना इसको पड़ेगा ही, ऑप्शन नहीं है, क्योंकि अगर इसने नहीं काटा तो पूरी बारात आएगी, पूरी बारात आएगी, फिर इंटरेस्ट भी लगेगा, पेनल्टी भी लगेगा, सब लगेगा। ये सब डिस्कस करेंगे टीडीएस नाम के एक टॉपिक में। पर बेस समझ में आ गया कैसे पता चलेगा, कैसे इनकम कलेक्ट की जाएगी। तो नॉन रेसिडेंट को इतना, गवर्नमेंट को इतना सोचना ही नहीं है। गवर्नमेंट ने इतना जबरदस्त काम किया, देने वाला जब भी देता देता टीडीएस काट के, देने वाले पे रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी, तो देंगा काट के देगा। अब गवर्नमेंट नॉन रेसिडेंट के पीछे भागते नहीं बैठेंगे, ओ मैडम एक मिनट जाने से पहले टैक्स देके जाओ, उसको मिलने से पहले उसको पेमेंट कट के मिलेगा। And that's how Indian government simply recover the tax. The scope of, uh, you know tax planning cut. अब एक ही तरीके से टैक्स प्लानिंग होती, कैसे हो सकती है? या तो आप सामने वाले को पैसा ही कैश में प्रोवाइड कर दो, मैटर ही खत्म, रिकॉर्ड्स ही नहीं तो मैटर खत्म। सर पर पैसा ज्यादा हुआ तो हवाला कर लो। सर हवाला?
कहीं सुना सा है ना? सिखाऊंगा तुम्हें हवाला। कब सिखाऊंगा? एक बार ये डेमो लेक्चर खत्म हो जाने दो, दो दिन बाद, दो या तीन दिन बाद सिखाऊंगा कैसे करते। क्या है, अभी ये लेक्चर यूट्यूब पे जा रहा है, आप समझ रहे हैं ना मेरी बात? दो दिन होल्ड कर लो, मैं ही सिखाऊंगा कैसे होता। ये भी बताऊंगा पुणे में कहाँ होता, ये भी बताऊंगा कि जिस बिल्डिंग में तुम हो उधर ही होता। सर मतलब मैंने तुम्हें ये बताया, मैंने तुम्हें कुछ भी बताया कौन से फ्लोर पे होता? कुछ भी नहीं बताया मैंने तुम्हें, यस और नो? बट तुम आज जरूर ढूंढोगे किधर होता। पता है इसको क्या बोलते? क्यूरियोसिटी। तुम जरूर ढूंढोगे, मैं तुमको बता देता हूं कहाँ होने वाला है। ऐसा कहीं देखने का, इधर उधर जाकर के देखने का, कहीं पता चलेगा तुमको किधर होता। देखने का जरा इधर उधर घूमने का थोड़ा प्रेस्टीज पे, बराबर है क्या? बराबर है? तो जरा ढूंढने का किधर होता, मिल जाएगा तुमको बड़े आराम से। सर तो फिर हम उधर जाके, कोई पूछेगा मैंने तुमको वहां पे। ये सब, ये सब वर्क करता है एक बहुत सिंपल प्रोसेस से। देखो समझाता हूं, ऐसे ऐसे पूरा प्रोसेस इस पे बेस्ड है, बराबर है। अगर ये घूम गया पूरा पैसा गया, ये सब इस पे बेस्ड है। और जो लोग यूट्यूब पे सुन रहे हैं, ये सारी बातें काल्पनिक है जिसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं। अगर किसी जीवित या मृत व्यक्ति से इसका संबंध पाया गया तो वो केवल नाम संजोग होगा। ये बच्चों को हमको बताना पड़ता है, झूठे झूठे बोलना पड़ता है इनको, ऐसा कुछ नहीं होता बेटा। तो परसों हम इसका थोड़ा बहुत कुछ डिस्क-, बेसिक डिस्कस करेंगे क्या रहता। सो इंडियन गवर्नमेंट, वापस से बोलो कौन बेटा? इंडियन गवर्नमेंट, रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट, क्या हो रहा है बेटा? नॉन रेसिडेंट को पेमेंट कर रहे हैं। क्या पे कर रहे हैं बेटा? Interest. Interest on what? Interest on anything. Interest on what? Interest on anything. ये इंटरेस्ट India में टैक्सेबल होगा। गवर्नमेंट टैक्स कैसे रिकवर करेगी? इन द फॉर्म ऑफ, बोलो जल्दी, गवर्नमेंट कैसे रिकवर करेगी? In the form of TDS. Government अपना टीडीएस से रिकवर कर लेगी। एनआर के पीछे भागने की जरूरत, इसने टीडीएस नहीं काटा तो देने वाला चप्पी देता नहीं दिया, जो टीडीएस काट के नहीं मिलेगा डिडक्शन income tax में। समझ में आई बात? प्लस पेनल्टी लगेगी वो अलग। आ जाओ, ये लॉजिक समझ में आया? अब देखिए कितने तेजस्वी लोग थे भारत के।
कितने तेजस्वी लोग थे भारत के। अब मैं आपको बताता हूं, बैंकिंग सिस्टम, बैंकिंग सिस्टम इतना गजब का था और इतने सालों तक के बैंक्स ने टैक्स अवॉइड किया है। पूछो कैसे? Specially the foreign banks. Foreign banks ने India में इतना गजब का टैक्स अवॉइडेंस किया कि मैं आपको समझाता हूं ये कैसे वर्क करता था। Let us understand this for a banking system, ठीक है। सपोज होता क्या था, बैंक ऑफ न्यूयॉर्क यूएसए, बराबर है, बैंक ऑफ न्यूयॉर्क यूएसए, इनका एक ब्रांच था India में। India में एक ब्रांच था बैंक ऑफ न्यूयॉर्क पुणे, बराबर। देखो क्या गजब तरीके से टैक्स अवॉइड करते थे। बैंक ऑफ न्यूयॉर्क यूएसए इनको क्या करता था, लोन देता था India में बिजनेस ऑपरेट करने के लिए। Indian branch as against this profit से क्या पे करती थी, इंटरेस्ट, बराबर। देखिए क्या टैक्स अवॉइड होता था। इंडियन ब्रांच जब अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाती थी, ये इंटरेस्ट पेड की एंट्री पास कर लेती थी। चलो जर्नल एंट्री पास करो, it's an expenditure on income, expenditure. सभी लोग ध्यान से देखना, बहुत गजब का टैक्स कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। ये क्या पे करते थे, इंटरेस्ट पे करते थे। इंटरेस्ट पे इज एन इनकम और expenditure for this Indian branch. Expenditure है मतलब interest paid account debit to cash bank. अरे यस और नो, इनने अपना पीएनएल में क्लेम कर लिया, प्रॉफिट बढ़ेगा कम होगा, प्रॉफिट कम हुआ तो अल्टीमेटली टैक्स भी कम गया। एक तरफ तो ये एक्सपेंडिचर क्लेम कर लेते थे, बैंक ऑफ यूएसए इस इंटरेस्ट को इनकम ही ट्रीट नहीं करता था, because it is receive from branch. ये बोलता था मैंने अपने ही ब्रांच से कमाया है, ये थोड़ी ना इनकम है। अरे भैया मैंने अपने ही ब्रांच से कमाया है, ये, ये थोड़ी ना इनकम है। या तो ये बैंक की कहां सिचुएट होती थी, टैक्स हेवेंस, जैसे royal bank of Scotland, bank की जैसी जगह सिचुएटेड है जो टैक्स हेवन है। मतलब एक तरफ तो एक्सपेंसेस क्लेम करके आपने प्रॉफिट रिड्यूस कर दिया, दूसरी तरफ इनकम ही बुक नहीं करी, दूसरी तरफ इनकम ही बुक नहीं करी। आप एक जगह अगर एक्सपेंसेस क्लेम कर रहे हो तो दूसरी जगह इनकम बुक करना जरूरी है। ये आदमी इसको इनकम ही नहीं मानता था, ये बोलता था ये तो मेरे ही ब्रांच से आया है, मेरे ब्रांच से आया तो ये थोड़ी ना इनकम हुआ, ये तो मैंने अपने आप को दिया तो इनकम हो गई क्या, वाह मैंने अपने आप को दे दिया, वाह विजय तेरी इनकम हुई है, शाबाश।
ऐसा कई सालों तक के टैक्स चोरी करते रहे। क्या गजब का तरीका था। India में एक्सपेंसेस बुक कर दो और India में टैक्स रेट हाई है तो एक्सपेंसेस बुक कर दो, फॉरेन में इनकम बुक कर दो पूरी की पूरी। ये लोग क्या करते थे, इंटरेस्ट रेट भी मार्केट से दस परसेंट ज्यादा। चलो अब क्या हो गया, यहां तो आपने दस परसेंट का और टैक्स सेव कर लिया, फॉरेन में तो इनकम ही बुक नहीं कर रहे, वहां इनकम ग्रो कर लिया आपने। ओवरऑल जब कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनती, कंपनी का प्रॉफिट हाई दिखता। income tax department ने एक दिन असेसमेंट किया। असेसमेंट करते वक्त उनको समझ में आया, ओ भाई साहब ये लोग तो हमें <laughs> बेवकूफ बना रहे हैं। नोटिस भेजा, लव लेटर भेजा, वन फोर थ्री याद है ना, वन फोर थ्री। आम जिंदगी मेंटोस जिंदगी, आम जिंदगी प्यार भरी चीज है, हमें वन फोर थ्री से कभी खुशी नहीं होती। यस, वन फोर थ्री का नोटिस भेजा। बैंक, एक तरफ तो आपने एक्सपेंडिचर क्लेम कर लिया, दूसरी तरफ आप इनकम भी नहीं मान रहे। बैंक, सर क्यों माने, क्यों माने, ये मेरा ही ब्रांच है, मेरे को इनकम दे रहा है, ये मेरे लिए इनकम हो गई क्या? हम तो सेम एंटिटी, अलग अलग एंटिटी थोड़े। हेलो, ये इंडियन ब्रांच है, आप कहां सेम एंटिटी की बात कर रहे हो? सर सेम एंटिटी है, मेरा ही ब्रांच है उधर, मैं अपने आप, ओ हो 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 वाह सर, मतलब आप तो ऐसी बात कर रहे हो। सपोज ये दो रुपीज है, ये मेरे पैसे जेब में पड़े, राइट जेब में, मैंने निकाला लेफ्ट जेब में दे दिया, इनकम हुई है तुझे, इनकम हुई है तुझे, अरे ब्रो इनकम है तेरी, अरे तेरी इनकम है, इनकम है, ऐसी बातें कर रहे हो सर, बहुत दिमाग खराब हो गया। वाह, मेरी जेब से निकाला, मेरी इनकम हो गई मेरी, वाह वाह वाह, मस्त मस्त मस्त, एक नंबर मस्त, वाह वाह। एक मिनट हो, हेलो, ये ये सब बंद कर, एक मिनट सुन। पक्का इनकम तेरी नहीं है? पक्का इनकम नहीं है? पक्का क्या? पक्का इनकम नहीं है मेरी, अपने आप से ही कमा लूंगा क्या? अगर तेरी ये इनकम नहीं है, एक्सपेंसेस कैसे है? फिर अपने आप को ये इंटरेस्ट दे रहा, वो एक्सपेंसेस क्लेम हो रहे हैं। वाह भाई, I like you but as a friend. दस दिन मेरे साथ घूमा, मैंने गुड मॉर्निंग किया, गुड नाइट किया, यू नो, मेरे बाबू ने खाना खाया, और जब प्रपोज करने की बारी आई, मैंने कभी तेरे बारे में ऐसा सोचा ही नहीं। क्यों नहीं सोचा? पागल है तू? तू क्या मेरी बहन लग रही क्या तेरे को रोज सुबह उठ करके good morning good night, good morning कर रहा, गुड नाइट कर रहा, तेरे को नाश्ता खिलाने लेके जा रहा, बोझ रहा, तब नहीं समझ में आया तेरे को? पागल दिख रहा क्या मैं? मैंने तुम्हारे बारे में कभी ऐसा सोचा ही नहीं। क्यों नहीं सोचा? अक्कल नहीं का तुला बावलट?
अरे पर सर इंटरेस्ट पे किया तो एक्सपेंसेस क्लेम करते हैं ना। आ, वाह वाह, एक्सपेंसेस क्लेम करते, इनकम क्लेम करना नहीं सोचता तुमको। डोकं भी काय का तुला? मैंने आपको पहले ही बोला था, पढ़ाते वक्त पूरा पागल इंसान है मैं। और बेटा किसी का पहला दिन होगा, डरना मत ही क्या हुआ मास्टर को, <laughs> बाकी सबको आदत हो गई अभी। अंडरस्टैंड, समझ में आया सिचुएशन क्या है? एक तरफ तो तुम साला अपनी इनकम नहीं मान रहे, दूसरी तरफ तुमको क्या क्लेम करना है? Expenses. I like you but as a friend, ऐसा चलता क्या? हाँ देखो, लड़कों ने जवाब दिया, देखा इस बात को, सुना, लड़कों ने जवाब दिया, क्या बोलेंगे? तब जाके income tax department ने इनको गेम समझ में आया, इन्होंने क्या लाया? अमेंडमेंट। इन्होंने कहा, अब इन्होंने क्या लाया? अमेंडमेंट। इन्होंने कहा कि अगर कोई इंडियन ब्रांच किसको पे करती है? अपने फॉरेन हेड ऑफिस को पे करती है। क्या पे करती है बेटा? इंटरेस्ट। ये दोनों को सेपरेट एंटिटी माना जाएगा। Tax treat them as separate entity and taxed to, बोलो ना बेटा, हेड ऑफिस। तो इंडियन ब्रांच उसे एक्सपेंसेस ट्रीट करेगी, फॉरेन ब्रांच उसे इनकम ट्रीट करना ही होगा। सर मैडम भी ये वीडियो देख रहे होंगे, हो गई शादी अब। मैं अभी आपको संवाद सुना है ना, मैंने कभी तेरे बारे में ऐसा सोचा ही नहीं, यही मेरे को मिला था मैडम से और मैंने यही रिप्लाई दिया था। तेरे को पागल दिख रहा है, मेरी बहन लगी क्या? बोला तू पंद्रह दिन से तेरे को खिला रहा, घुमा रहा, गुड मॉर्निंग बोल रहा, गुड नाइट बोल रहा, उसके बावजूद भी तेरे को इतनी अक्कल नहीं क्या, समझ नहीं आ रहा क्या है? हाँ नहीं, फुल रिस्पेक्ट। ऐसा कैसे होता रे? बराबर ना हुआ ना तेरे साथ भी?
कोई नहीं बेटा, हाँ स्टोरी बताओ ना, ठीक बता, है ना, बताता। मैं क्या बोल रहा, अपन एक काम करते ना, सुनो तो, अपन है ना क्लास के बाहर एक आदमी को गजरा लेके और ऐसा वो गुलाब जल लेके खड़ा करते, ये बेंचेस वेंचेस हटाते अपन, ठीक है, ऐसा पूरा सोफा लगाते, उधर डीजे, ठीक है, उधर वो पानी, पानी ठंडा गर्म पानी, बराबर, और जैसा कोई भी अंदर आए उसको एक गजरा देते, एक नोट का बंडल देते और वो भी देते। अंदर आए, एक हाथ सेक्शन पड़ा है, एक नंबर मास्टर, एक नंबर, बहुत भारी सेक्शन, एक नंबर, इच करते अपन। अरे सॉन्ग सुनना है, गाना सुनना है, स्टोरी, पढ़ाई छोड़ के तुमको सब करने का मूड है, नहीं? चला जल्दी से, ये समझ में आया कॉन्सेप्ट? चल इधर बेटा। सो इंडियन गवर्नमेंट रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट किसको पे कर रहे हैं बेटा? नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को पे कर रहे हैं, ये टैक्सेबल होगा। एट द सेम टाइम अगर कोई इंडियन ब्रांच फॉरेन ब्रांच को भी पे कर रही है तो इंडियन ब्रांच को उसे क्या ट्रीट करना होगा? एक्सपेंडिचर, एंड फॉरेन ब्रांच को उसे क्या ट्रीट करना होगा? Income, considering this as separate entity. इधर आइए, चलिए इधर देखिए पृष्ठ क्रमांक 7। If a non-resident banking company received interest from its permanent establishment in India, such interest shall deem to accrue or arise in India, and for the purpose of tax, such PE in India shall deem to be a separate person and provision of the act shall apply accordingly. समझ में आया क्या लिखा है? जालो बहुत हार्ड। चलिए आज के लास्ट कंसेप्ट पे चलते हैं, royalty. PE permanent establishment section 9 में डिस्कस करेंगे। सबसे ऊपर वाला बिजनेस कनेक्शन बाकी है वहां, हाल फिलहाल में इंडियन ब्रांच समझो। लास्ट कॉन्सेप्ट सिक्स्थ पॉइंट, बोल बेटा, रॉयल्टी। कैसा बेटा? Royalty, royalty earned by non resident. अगर कोई भी इंडियन गवर्नमेंट पे कर रही है किसको? नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को, या फिर रेसिडेंट पे कर रहा है किसको? नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी को, या फिर नॉन रेसिडेंट पे कर रहा है किसको? नॉन रेसिडेंट को।
For business और profession in India, this is taxable to NR in India. क्या पेमेंट कर रहे हैं बेटा? रॉयल्टी। इनकी जिम्मेदारी क्या है? टीडीएस कट कर। And that's how tax will be collected. Yes और no? Yes और no? Check check check. आपको नहीं लगता सिर्फ इंटरेस्ट का वर्ड हटा के रॉयल्टी ऐड कर दिया? यस, इंटरेस्ट वर्ड हटाया, रॉयल्टी ऐड कर दिया, everything remain same. But wait a moment, मान लो non resident pays royalty for other than business purpose to non resident. अब बताइए क्या होना चाहिए? अब बताइए क्या होना चाहिए? क्या ये टैक्स होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? Not treated as Indian income unless received or accrued in India. Unless received or accrued in India. Is this done?
नॉन रेसिडेंट ने अनदर नॉन रेसिडेंट को पे किया, but the purpose was not the, जिस पर्पस के लिए पे किया जा रहा है। Non resident does not have any business in India. अगर नॉन रेसिडेंट का बिजनेस India में नहीं है तो इसका टैक्सेबिलिटी India में आता नहीं। टैक्सेबिलिटी तभी है जब एनआर किस पर्पस के लिए पे कर रहा है, फॉर बिजनेस और profession which is situated in India. Is that done? Yes, खत्म। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। Let's recall, let's recall. Sir हम कहाँ थे? आज बहुत कुछ पढ़ा सर। सबसे पहले इधर आए, सबसे पहले इधर थे। इधर आकर के हम लोगों ने देखा कि अगर कोई व्यक्ति इंडियन सिटीजन है आउटसाइड India, यस और no, who is coming to India, India में 15 लाख से ज्यादा कमा रहा है, it will be treated as resident. अगर वो एटलीस्ट 182 डेज रहते हैं प्रीवियस ईयर में, या फिर 120 days in previous year and 365 days in 4 previous preceding year. यहां से हम आगे बढ़े, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे वर्क किया। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट वाज सेक्शन 6(1A, याद आ रहा है? 6(1A, सेक्शन 6(1A बोलता था अगर कोई इंडियन सिटीजन है who is outside India and coming to visit in India and earn more than 15 lakh but not liable to pay tax anywhere in the world, he will be liable, he will be treated as deemed resident in India. फिर इसके बाद हम लोगों ने 6(2 पढ़ा। If control and management wholly or partly situated in India, resident otherwise non-resident. करता 6(6 सेटिस्फाई कर रहा है whole HUF ROR, करता सेटिस्फाई नहीं कर रहा whole HUF RNOR। Other person के लिए देखा, अदर पर्सन के लिए control and management wholly और partly situated in India, resident otherwise non resident. Company के लिए देखा, Indian company always resident, foreign company poem in India, poem outside India, poem in India resident, poem outside India non resident. Yes, यहां से हम सेक्शन 5 पे गए। अगर आप देखेंगे ये सब ब्लैंक चल रहा है, इसको अब तक हमने भरा नहीं, ये ब्लैंक ही है। हम ढूंढ के आए, पहले दो शब्दों के मीनिंग ढूंढे, इंडियन इनकम और foreign income. What is foreign income? An income which is not an Indian income is a foreign income. जो इंडियन, जो देसी नहीं है वो विदेशी है। तो हम इंडियन इनकम ढूंढने निकले। इंडियन इनकम के चार पैरामीटर मिले, received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. Come on, वापस एक बार, received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. चलो फिर से एक बार, received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to be accrued in India. Received in India, पैसा अगर India में मिला Indian income. Deemed to be received in India दो सेक्शन में लिखा था, सेक्शन नंबर 7 और 8। सेक्शन नंबर 7 कह रहा था चार चीजें deemed to be received in India मानी जाएगी। पहला Contribution to RPF beyond 12%, interest on RPF beyond 9.5%, contribution to pension scheme, conversion of URPF to RPF, ये सब क्या मानी जाएगी बेटा? इंडियन इनकम। ये सब क्या मानी जाएगी बेटा? इंडियन इनकम। सेक्शन 8 कहता है कि भैया इंडियन, रीड विद सेक्शन 9 कहता है कि भैया इंडियन कंपनी ने अगर डिविडेंड दिया ऑलवेज डीम टू अक्रू और अराइज इन India. इसके नीचे गए, अक्रूड और arised in India, deem to accrue और arise in India, deem to accrue और अराइज इन India सेक्शन 9 में लिखा है। सर हम कहाँ हैं? सेक्शन 5 में। सर मतलब आप समझे नहीं, आप सेक्शन 5 में हैं। 5 में आपको दो वर्ड मिले थे, इंडियन इनकम, फॉरेन इनकम। अभी आप सिर्फ ये ढूँढने निकल रहे हो what is Indian income, what is foreign income. आप हो कहाँ? सेक्शन 5 में। ये 5 पढ़ते वक्त आप 7 8 9 कंप्लीट करते आ रहे हो। समझ आ रहा है? सुनो, बैकग्राउंड बनाते कल के लेक्चर के लिए। सबसे पहले चैप्टर चालू किया 6 नंबर से। लॉजिकली नंबर 5 से करना चाहिए था, लेकिन आपको तो पता है अपने को इधर नहीं इधर डालना है। अपन ने 6 से एंट्री की। पहले ये समझा R O R, R N O R, N R कब रहता। अब R O R, R N O R, N R की कौन सी इनकम पे टैक्स कैसे होगा, ये सेक्शन 5 ने लिखा है। तो आप मुझे बताओ, आप डायरेक्टली सेक्शन 5 पढ़ सकते थे क्या जब तक आपको ये ही नहीं समझता आर ओ आर कब रहता, आर एन ओ आर कब रहता, एन आर कब रहता? अब समझ में आया क्या लॉजिकल सीक्वेंस? पहले ये समझना पड़ेगा कि गाड़ी क्या होती है, फिर समझना पड़ेगा वो चलती कैसे है। तो सेक्शन 5 हम डायरेक्टली पढ़ ही नहीं सकते थे जब तक कि हमें R O R, R N O R, N R कब रहता ये क्लियर ही नहीं होता, तब तक कि हम इसको टैक्सेबिलिटी का सवाल ही नहीं उठता बताने का। इसलिए पहले गए सेक्शन 6 पढ़ के आए, कब आर ओ आर रहेगा, कब आर एन ओ आर रहेगा, कब एन आर रहेगा। वहाँ से आगे बढ़े, वहाँ से आगे बढ़े तो और दो वर्ड ने हमारा रास्ता रोक लिया, इंडियन इनकम, फॉरेन इनकम। ढूंढ के आए फॉरेन वो रहेगी जो इंडियन नहीं है, तो अब फोकस इंडियन पे करना है। Received in India, deemed to be received in India, accrued in India, deemed to accrue rise in India. हम लोग पहुँचे सेक्शन 9 पे। अब जब सेक्शन 9 पे पहुँचे तो उन्होंने 10 आइटम की एंट्री दे दी। ये सब deemed to be received in India, deemed to accrue और राइज इन India माने जाएँगे। इस पूरी लिस्ट के अंदर में, इस पूरी लिस्ट के अंदर में हमने पहला वाला पार्ट छोड़ दिया, सीधा दूसरे से चालू किया। सर क्यों? अब तक तो भरोसा आ गया होगा। पूरा सीक्वेंस एंड में लाके एक ही जगह जोड़ देंगे और आपको ये कंप्लीट करने के बाद पता चलेगा, ये पूरा चैप्टर कंप्लीट करने के बाद पता चलेगा आप चैप्टर की फर्स्ट लाइन पे हो।
पूरा चैप्टर खत्म होने के बाद आपको फर्स्ट लाइन का मीनिंग समझ आएगा। फिर दूसरा किया, तीसरा किया, चौथा किया, पांचवे पे आए, पांचवा अब तक पूरा नहीं किया। रॉयल्टी मतलब क्या होती है ये अभी बाकी है। रॉयल्टी का सिर्फ आपने वर्ड पढ़ा है, रॉयल्टी क्या होती है, रॉयल्टी कैसे वर्क करती है, ये सब हमारा कल का डिस्कशन है। एज आई सेड ना आपके कोई क्वेश्चन मैं आज एंटरटेन करूंगा, आपके सारे क्वेश्चन सीधे कल एंटरटेन होंगे, जो भी कुछ होंगे। डन है बेटा? डन बेटा, ध्यान से सुनिए, राइट सर। सभी लोग please have notes tomorrow, point number one. Point number two, जिसका अगर देख के हो गया होगा मेरे को पढ़ाते आता कि नहीं, उनका एडमिशन ले लो, काम खत्म करो। जितने बच्चे ऑनलाइन हैं, हम लोग <coughs> परसों से शिफ्ट हो रहे हैं ऑनलाइन के ऊपर। प्लीज मेक श्योर आप अपना क्या कर ले, यू नो, टेक्निकल टीम से कांटेक्ट करके अपने लेक्चर एक्टिवेट कर ले। यस और नो? डन। बाय बोलो बच्चों, मजा आ रहा है बच्चों? मजा आ रहा है कि नहीं?